प्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं चेप्टर का नाम है Material Cost एक्जाम के व्यूपॉइंट से ये चेप्टर important है Material Cost एक्जाम के व्यूपॉइंट से चेप्टर बेहद important है इस चेप्टर में लगा लो आप कि 5 marks से लेकर 15 marks तक का एक्जाम में आता ही रहता है यानि मैं इसको बोलता हूँ category A chapter यानि very very important chapter अच्छा ये है concept book जो आपको मिली है जहां पर concept आपको मैंने written form में दिये हैं ठीक है और ये है आपकी practice book जहां से अपने को question करने हैं तो चलिए शुरू करते हैं चैप्टर का नाम है material cost इसको अपन बहुत ही तरीके से करेंगे हर चैप्टर को और हर question का answer मैंने आपको दे रखा है already आप जब मैं answer करूँगा इसके उपर तो उसको आप समझते वे चलना note करने मतलग ना समझते वे चलना note करने का मन करें आप note कर सकते बीच के अंदर को दिखकत वाली बात नहीं है चले शुरू करते हैं देखिए एक product को बनाने में अगर मैं एक businessman हूँ मेरा purpose है profit कमाना देखिए मैं क्या हूँ businessman मेरा मकसद है कि मैं profit कमाऊ profit कमाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे कोई product बना कर बेचना होगा यानि कि या तो मैं इसकी manufacturing करूँगा and sell करूँगा या फिर मैं इसको buy and sell करूँगा इससे हम retail भी बोलते हैं माल लीजे मैं करता हूँ manufacturing because costing के अंदर हम manufacturing को consider करते हैं reselling को नहीं retailing को नहीं समझे खरीद के बेचना एक all together difference है but costing means manufacturing and then sell अच्छा जब मैं manufacturing करूँगा तो यहाँ पर बहुत सारे खर्चे होते हैं कुछ खर्चों को बोलते हैं variable cost और कुछ खर्चों को बोलते हैं fixed cost variable cost से होता है मतलब वो खर्चे जो ज्यादा production करने पर ज्यादा होंगे और कम production करने पर कम होंगे example के लिए अगर मान लीजिए मेरी company यह calculator बना के बेचती है अगर मेरी company calculator बना के बेचती है तो यह जो plastic body है यह दिखरी है आपको इसके अंदर पूरा calculator का format दिखरा है आपको यह button बटन दिखे रहे यह कौन्जी cost है material cost मान लेता हूं कि इसका जो material cost है जो यह material है जो यह material है इसकी cost है मान लो 50 रुपए पर unit कितनी मानी मैंने 50 रुपए पर unit short में लेखना हूं material cost कितनी है 50 रुपए पर unit अगर मैं बनाओ 100 calculator तो कितनी कॉस्ट आएगी सो गुना पचास अगर बनाओं एक लाख गुना पचास तो देखा आपने कॉस्ट मेरी बढ़ रही है टोटालिटी के अंदर ध्यान देना अगर मैं थाउजेंड नंबर्स बनाता हूं कल्कुलेटर के यह तो मेरी वैरियेबल कॉस्ट क्या होगी मेरी मेरी मटीล कॉस्ट क्या होगी miten हजार गुना 5 में सौल गया अगर में हजार बनाता हूं और एक को बनाने में कोश्ट आती है मेरी %50 रुपए तो ये मतलब है variable cost का मतलब होता है वो खर्चा जो प्रोडक्शन के बढ़ने पर बढ़ जाएगा प्रोडक्शन के घटने पर घट जाएगा यहां पर अब्ज़र्व करिए प्रोडक्शन जैसे ही मैंने 1,000 से 1,000,000 किया मेरी material cost 50,000 से बढ़के कितनी हो गई 50,000 लैक यानि variable cost का मतलब होता है total cost vary करेगी तोटल cost vary करेगी जड़ ध्यान देना खास बात है मैंने क्या बोला total variable cost मेरी vary करेगी मतलब change करेगी यह total variable cost मेरी उपर या नीचे होगी depending upon production level यानि कि total variable cost depending upon production level उपर नीचे होगी मैं ज्यादा बनाऊंगा मेरी total variable cost ज्यादा हो जाएगी मैं कम बनाऊंगा मेरी total variable cost कम हो जाएगी पटे खास बात ध्यान देना variable cost per unit यह हमेशा मेरा same रहता है same at all level of production यानि कि जब मैंने बनाए एक हजार calculator तो भी कतिनी थी पचास रुपए per unit जब मैंने बनाए एक लाख calculator तो भी कतिनी थी पचास रुपए per unit तो समझो feature पुड़क को बनाने में खर्चा होता होती है यानि कि दोनों लेवल पर मेरी पर unit basis पर सेम होगी ध्यान देना बहुत खास बाते हैं इससे पता करते हैं कि वैरियेबल है कि फिक्स तो पर यूनिट अगर सेम है अलग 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 लेवल प्रडॉक्शन पर तो उसको बहूंगा सैंतो बेरियेबल कॉस्ट द extract बहुत काम की बात मैंने कि बूला पर यूनिट सेम है तो में क्या बोल रहा हुं यह नेचरもう और अब बात करते हैं इसकोंस कि इस इसकोंस मतलब हुता है वो कोस्ट जो टोटालिटी में फिक्ष जड़ेगी धियान दिना ज़रा कि टोटल फिक्स कोस्ट रिमेंस सेम यानि टोटलिटी फिक्स रहेगी एकजाम्पल के लिए एकटरी का रेंट एक्जाम्पल के लिए फैक्ट्री का रेंट मालो मैंने फैक्ट्री ली मैंने बोला भाई फैक्ट्री लेते हैं फैक्ट्री का रेंट है मालो एक लाख रुपे मैंना अब भाई एक लाख रुपे मैंना फैक्ट्री का रेंट है अब चाहे कैलकुलेटर बनाऊं पचास या प तो इसको बोलते हैं fix cost और जो cost per unit basis पर सेम रहती है उसको बोलते है variable cost बड़ी गहरी बात बता रहा हूं आपको क्या बोला मैंने मैंने बोला a cost which remains same in totality at different production level at different production level is called fix cost यानि कि total में अगर fixed है total में अगर same है तो मैं क्या बोलूँगा यह खचा मेरा fix cost है but if a cost is is same on per unit basis at different production level then it is called variable cost it is called variable cost it is called variable cost क्या समझे कि अगर total में same हो तो fixed cost और अगर per unit basis पर same हो तो variable cost तो यह मैं क्यों बता रहा हूं आपको ध्यान दीजे मेरा purpose था profit कमाना profit कमाने के लिए मुझे manufacturing करने है अच्छा manufacturing करने है मुझे बहुत सारे खर्चे करने है तो ध्यान देना जो यह variable cost है जो मैंने बुला देखो मुझे करना है बहुत सारे खर्चे तो total cost में जो मेरा variable cost वाला part है variable cost और दूसरा है मेरा fixed cost तो ध्यान देना variable cost को costing के अंदर तीन category में divide करते हैं एक होता है direct material cost इसे क्या बोलते हैं direct material cost दूसरा होता है direct labor cost और तीसरा होता है direct expenses direct expenses अब तीनों में difference क्या है ध्यान देना material cost मतलब material की cost इस calculator को बनाने के अंदर जो यह आपको plastic body दिख रही है यह क्या है material तो भाई साब यह जो खर्चा है इसको बोलते है material cost अब यह direct है direct मतलब वही production के बढ़ने पर material cost का खर्चा बढ़ जाएगा तोटल में production के घटने पर material cost का खर्चा घट जाएगा तो इसे बोलते है direct material cost तो मैंने example लिया मैंने बोला कि calculator को बनाने में मेरी material cost लगती है पचास रुपाए पर calculator पर calculator तो definitely company को अगर ज्यादा profit कमाना है ध्यान देना company को अगर ज्यादा profit कमाना है देखो company को अगर ज्यादा profit कमाना है तो उसके पास दो option है profit कैसे निकलता है selling price minus total cost दोने को दोने पर unit है per unit and per unit यानि मुझे अगर profit per unit को बढ़ाना है तो मेरे पास दो रास्ते है पहला रास्ता तो क्या है कि मैं selling price को बढ़ा लूँ मतलब अपने माल को बहुत ज्यादा कीमत पर market में बेचूँ ये मेरे पास है पहला तरीका अगर मैं अपने selling price को बढ़ाने में सफ़र हो जाता हूँ तो definitely मैं अपने profit को maximum कर लूँगा बट प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर selling price को बढ़ा पाना इतना आसान नहीं होता है because of tough competition मालो मैंने बनाया calculator मुझे पता पड़ा कि यार मेरे को maximize करना है तो मैंने बूला यार यह similar calculator market में कितने का भी करा है तो मेरे स्टाफ ने मुझे पता करके बता रहे कि सर स्विले काल्कुलेटर मांके ने भी करना 300 रुपा यह वालनों 400 रुपा चार सो भी करना मैंने बोला यार मेरे calculator की कीमत रखो आप 4000 रुपा है क्यों क्यों कि मुझे profit को maximize करना है मेरा profit का maximum होगा जब मेरी selling price ज्यादा होगी cost मेरी कम होगी तो जैसे ही मैंने बोला कि मुझे अपने calculator का selling price 4000 रुपा रखना है बताओ मेरा sales manager क्या बोलेगा वो मेरा आगे हाथ जोड़ लेगा सर क्या बात कर रहे हुँ आप market में similar calculator 400 रुपा का बिकरा है आप जब 4000 का बिचोगे ना आपके calculator को कोई touch भी नहीं करेगा मतलब माल बिकेगा ही नहीं अरे selling price जादा रखने से क्या फाइदा हुआ अगर माल ही नहीं बिकेगा तो sales है नहीं sales zero है और जब sales ही zero है profit कहां से maximize हो गया बलकि loss होने की समभावना बढ़ जाएगी तो जैसे ही मैं अपने sales manager की यह वाली बात सुनूगा मेरे मन में बात आएगी कि यार बात तो मेरा sales manager सही क्या रहा है अगर मैंने इस calculator का price 4000 रुपे रख दिया तो market के अंदर खरीदने वाला एक भी बंदा नहीं होगा तो क्या होगा यह जो तरीका था कि selling price को increase करके profit को maximize कर या तो कोई ऐसा feature हो कि मुझ से बोलो और calculator calculate कर देगा जैसे मैं बोलू 25 multiplied by 25 और यह दिखा दे answer में 625 बिना button press किये तो यह क्या हो जागा unique feature बट ऐसा कोई feature तो मेरे कालोटर में है ही नहीं तो भाई एक तरीका होता है selling price बढ़ाकर profit को maximize करना जो कि सबके लिए possible नहीं होता है यह काम आप कभी कर सकते हो जब आपके product के अंदर unique skill हो या कहलो unique quality हो एक ऐसी quality जो similar product के अंदर market में available ही नहीं है अच्छा यह था पहला तरीका अब आते हैं दूसरा तरीका दूसरा तरीक profit को increase करने का एक और तरीका है कि cost को minimize कर लो cost को minimize कर लो भाई अच्छा cost को minimize करना है इसका मतलब है variable cost को minimize कर लो and direct expense को minimize कर लो यानि की कुल मिलाकर second तरीके में है cost को minimize करो तो यह चाप्टर में हम यही पढ़ने वाले हैं कि कैसे इन टेखनीक की मदद से एक company अपने direct material cost को minimize करती है direct labor cost को minimize करना है हम एक अलग chapter में पढ़ेंगे direct expense को minimize करना हम एक अलग chapter में पढ़ेंगे इस chapter में पढ़ने वाले हैं direct material cost को minimize कर यानि कि अगर हमने कैसे ना कैसे करके इस 50 रुपए पर calculator वाली cost को minimize कर दिया तो हमारा profit बढ़ जाएगा भई मानलो आज खर्चा आता है 50 रुप quantity bulk में खरीद ली या मानलो out of India China sex import कर लिया मैंने अब import करने मुझे पता पढ़ा कि जो मेरी material cost पहले 50 रुपए आ रही थी अब future में वो आएगी 35 रुपए तो क्या किया मैंने 15 रुपए से अपने profit को increase कर लिया तो यह था इस पूरे चैप्टर का conclusion की आखरी चैप्टर हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि हमें एक्जाम में पास करना है बात तो ठीक है आपकी लेकिन पास करना तो है बट क्यों हमारे institute ने इसको चैप्टर को रूप में डाला है logic आप समझ गए है practical life के अंदर आपका purpose होता है cost को minimize करना अगर cost को minimize कर दिया तो profit अपने आप पाना प्रैक्टिकल लाइफ में काफी जगह possible ही नहीं होता है because of tough competition तो यह है इस चैप्टर का conclusion तो बात कर लिए मैंने material cost हमारी होती है variable cost यह खर्च होती है per unit basis पर अगर बनाओंगा एक calculator तो मुझे एक खांचा चाहिए बनाओंगा दो calculator तो मुझे material body के दो खांचे या दो format चाहिए बनाओंगा 100 calculator तो मुझे 100 खांचे या 100 format चाहिए जैसे यह pen अगर एक pen बना की बेचना है तो एक pen की plastic body refill cap ए एक एक चाहिए अगर दस बनाओं तो दस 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 अगर सौ बनाओं तो सो सो हजार बनाओं तो हजार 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 हाला कि मेरी cost per cap cost per refill cost per plastic body समय सेम रहेगी द्यान देना per unit cost मेरी सेम रहेगी बट जैसे ही मैं ज्यादा production करूंगा मुझे ज्यादा number of material चाहिए होगा जि जिसे मेरी टोटल जिसे मेरी टोटल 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 डारेक्ट material cost बढ़ जाएगी समझ गए तो यह है इस चैप्टर का basic चलिए आगे बढ़ते हैं आपको मिली है एक concept book और एक आपको मिली है practice book तो concept वाली book के अंदर concept आपको लिखे लिखा है format में मैंने already दिए हुए concept को मै सिखाऊंगा आपको बताऊंगा उसके बाद उसके उपर करेंगे हम question practical questions चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला concept है आपका economic order quantity सबसे पहला concept है आपका economic order quantity आखिर यह होता क्या है ध्यान देना material cost पे खर्चा मुझे minimize करना है मैंने बताया अभी material cost पे खर्चा मुझे minimize करना है त कितने material की requirement है पूरे साल में मुझे कितने material की requirement है मालो पूरे साल में मुझे एक लाख पैन बना के बेचने है तो definitely मुझे एक लाख plastic body की requirement है जो pen की plastic body है मुझे एक लाख refill की requirement है मुझे एक लाख cap की requirement है तो पूरे साल की annual quantity की requirement पता कर लेने के बाद मेरे पास दो रास्ते है इस माल को खरीदने के, इस मटेरियल को खरीदने के, एक रासा तो क्या है? इस सारे के सारा मटेरियल एक ही बार में खरीद लो, यानि पूरे के पूरे एक लाख पैन मैं एक ही बार में खरीद लो, अच्छा, ध्यान देना जराब. अगर पूरे के पूरे एक लाख पैन मैं एक साथ खरी लेता हूं, तो मुझे फायदा क्या होगा और मुझे नुक्सान क्या होगा, देखो, जब मैं एक लाख पैन एक साथ खरीद दूँगा, तो definitely वो एक साथ मेरे फैक्टरी में आएंगे, यानि कि transportation cost में सिर्फ एक ही बार खर्च करनी है मेरे को फायदा हुआ उसे बोलते है technical शब्द में ordering cost यानि एक बार माल आया order करने में जो process में खर्चा आया वो मेरा सिर्फ एक ही बार खर्च होगा लेकिन एक दूसरी cost उसको बोलते हैं carrying cost मतलब देख रेक करने का खर्चा भई material गुदाम में आ गया आने के बाद उसे रखना पड़ेगा न सवाल के पतलगा चूबे काट गया इंप्रोई चुरा के भाग गया उठाने उठाके ठीक से रखने रखाने में तूट फूट हो गई तो इसे बोलते हैं रख रखाओ वाला खर्चा और टेक्निकल शब्दों में इसको बोलते हैं carrying cost पहला वाला कौंसा कर्चा था ओर्ड्रिंग कोस यानि order करने का खर्चा यह खर्चे का मतलब क्या है जैसे मालो मैंने किसी online website से एक शर्ट ऑ्डर करी मैंने एक शर्ट ऑदर करी सिंगल शर्ट वाइट शर्ट मैंने ऑडर करी वाइट शर्ट आई 15 और मेरा कुर्य लगा दो सुर्पया गा 17 रपे मुझे कॉश्ट पढ़ गी पूरे के पूरे शर्ट की लेकिन मान लो अगर मैं एक साथ एक साथ दो शर्ट और कर देता तो कितना खर्चा होता मेरा वह फंदरा सूर पर शर्ट तो पंदरा सो गुना दो पर चेस कॉस्ट प्ल तो मेरी ओर्डरिंग कॉस्ट कम खर्च हो रही है अच्छा अब इसी प्रकार से कंपनी के अंदर भी जब एक ही बार आपनी सारी कॉंटिटी मंगा ली आपको एक ही बार ट्रांसपोर्ट वाले भाईया करने पड़ेंगे एक ही बार खर्चा होगा फिर आते हैं केरिंग क्या होता है जब आपका raw material गुदाम में आ गया उसकी देखरेक करो चूबे न काट लें उसे धूब से बचा के रखो उसको प्रॉपर रिस्टोरेज में परीके से रखो गुदाम में अच्छे से उसको मेंटेन करो अगर मालो बहुत ही कच्छा इटा में किसे ने मालो अमरेट बना के बेचता है सब कोच करो उसने दो हफते में कंज्यूम होने वाले अंडे का पूरे का पूरा अगर चुवावी अंडे पर कूद लिए तो अंडे फूख सकते हैं तो समझ के बात हो यानि रख रखाव तो करना पड़ेगा इसे बोलते हैं केरिंग कॉस्ट त मैंने एक बार में उर्टर कर दिया थ्यान देना जरा मेरी आॉर्डवारिंग कॉस्ट तो कम आहेगी क्यों कि और मुझे एक एक बार करना पड़ा बट मेरी carrying cost बढ़ जाएगी क्यों बढ़ जाएगी मेरी carrying cost भई एक लाख यूनिट के हिसाब से मुझे warehouse लिना पड़ेगा उस एक लाख यूनिट के लिए proper rack बनवानी पड़ेगी कि भई ये वाला item इसमें रखो भई प्लास्टिक body यहां रखो refill यहां रखो, cap यहां रखो अच्छा, यह कब हुआ, जब मैंने एक लाख यूनिट ऑफ मटियल एक ही बार में order कर दिया, दूसरा तरीका क्या है कि मैं एक लाख को एक बार में order ना करूँ हर महीने में मान लो, एक लाख बटा बारा, हर महीने में 8334 यूनिट ऑफ माटियल ओडर करता रहूँ मैंने क्या करा, पूरे साले मंगाने एक लाख इसको मैंने महीने में डिवाइड कर दिया, एक लाख बटा बारा कि बारा बार मंगाँगा, तो हर महीने मंगाँगा 8334 यूनिट अब इसका फायदा क्या हुआ जब यूनिट्स मेरे पास कम होंगी वेरहू छोटा चाहिए होगा देखरे करने में नुकसान भी कम होगा तो उकल मिलाके मेरी कैरिंग कॉस्ट तो कम हो जाएगी बट मेरी ओर्डरिंग कॉस्ट बढ़ जाएगी साल में अगर बारा बार आइटम खरीद के लाँगा तो बारा बार ट्रांस्पोर्टेशन कॉस्ट इंगर करने पड़ेगी तो यह मेरी बढ़ जाएगी तो यही कॉंसेप्ट है अब बताता हूँ कैसे तो सवाल यह है कि अगर मैं ज्यादा कॉंटिटी खरीदता हूँ तो मेरी कैरिंग कॉस्ट बढ़ जाती है अगर मैं ज्यादा कॉंटिटी खरीदता हूँ तो मेरी कैरिंग कॉस्ट बढ़ जाती है अगर मैं कम कॉंटिटी खरीदता हूँ एक बार में order दूँ इसी को बोलता है economic order quantity देखिए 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 मैं जो गर आपके दिखाता हूं आपको यह आपका y-axis ठीक है यहाँ पर लिखता हूं में economic order quantity शॉर्ट में लिखा मैंने कि इंफो याणि एक बार में कितना order करें और यहां पर लिखता हूं में cost यानि कि जो मेरा खर्चा हो रहा है जब मैं जब मैं जब मैं एक लाख यूनिट्स का order करता हूं तो carrying cost ज्यादा आती है और जब मैं कम quantity का order करता हूं तो मेरी carrying cost का क्कॉन्टिटी और कईरिंग कॉस्ट में सभी आघर में करणगा तो उसे। एसे इसको में ग्राफ पर ऐसे दिखा सकता हूं, यह है मेरा carrying cost अरे यह इंद किसे carrying cost समझाइ मैं ज्यादा और करूं मैंने quantity बढ़ाई carrying cost मेरी बढ़ गई अगर मैं quantity और बढ़ाऊंगा carrying cost मेरी बढ़ जाएगी तो graph से हो रहा है के लिए कि इन में क्या होता है positive relation होता है quantity man pairing cost में अब आते हैं ordering cost के अंदर ध्यान देना अगर quantity ज्यादा है तो ordering cost कम है और quantity कम है ordering cost ज्यादा है relationship opposite है तो graph पे इसको मैं ऐसे दिखा हूँगा यह मालू मेरा ordering cost अब ज़्यान देना अगर मैं quantity यहाँ पर order करूं अगर मैं यहाँ पर order करूं quantity का तो यह line मैंने draw कर दी अब ज़्यान दो यहाँ मेरी carrying cost ज्यादा है ordering cost कम है यानि ज्यादा quantity में carrying cost ज्यादा होगी ordering cost कम होगी जब यहाँ यहाँ पर करता हूँ order करता हूँ अगर मैं यहाँ पर करता हूँ order को ज्याद है ordering cost कम है कुल मिलाकर दोनों ही level पर मेरी एक cost कम होने पर दूसरी cost बढ़ जाती है तो कुल मिलाकर सवाल यह है कि वो कौन सा level of quantity है जहां पर मेरी ordering cost और carrying cost बराबर होगी और minimum होगी तो वो है यह level इसी को बोलते हैं हम economic order quantity का level तो यहां से अगर मैं एक line ड्रा करूँ तो यह point को मैं कहता हूं मालो C तो C is my economic order quantity level कुल मिलाकर इस level पर आपकी ordering cost, carrying cost बराबर भी होगी और minimum भी होगी तो यह मैंने graph में आपको समझा दिया है ठीक है चलिए अब लोटते है concept के तरफ तो कुल मिलाकर मैंने क्या बताया आपको मैंने आपको बताया कि भाई जब एक हम item खरीते हैं material हम खरीते हैं तो खर्चों में दो तरी खर्चे होते हैं एक का नाम है आपका ordering cost और एक का नाम है आपका carrying cost ठीक है अच्छा इसके लाब एक खर्चे और का नाम होता है purchase cost अगर एक लाख units खरीते हैं मैंने material की तो एक लाख गुना 50 रुपए पर calculator था ना ordering cost क्या है order करने की cost जैसे transportation cost आएगी सके अंदर inspection cost आएगी सके अंदर this is my ordering cost जतनी बार order place परूँगा उतनी बार मेरी cost incur होगी फिर है carrying cost एक बार material go down में आ गया आने के बाद उसको safe रखने में जो खर्चा होता है उस खर्चे को हम बोलते है carrying cost carrying cost में आता है आपका insurance cost भी आता है क्योंकि insurance लेना पड़ता है चूरी चकारी ना हो जाए आग ना लग जाए interest cost अगर पैसे उधार लेके माल खरीदा है तो interest cost भी आएगा तीसरा है storage space cost बेसिकली यह बात कर रहा है rent की गुदाम छोटा बड़ा लेना पड़ेगा और चौथा है आपका debtor duration और obsolence cost यह क्या होता है पता लगा आपने जो खरीदा है material वो outdated हो गया उसका risk भी तो है मालों कोई company phone बना कर बेचती है उसने stock खरीद लिया कि एक लाग फोन बना कर बेचेंगे तो उसने खरीद लिया उसका raw material ऐसा भी तो हो सकता है कि जब तक वो एक लाग फोन बनाए उसके पहले वह वाला model आउटडेट ही हो जाए तो वो भी आपका risk है तो यह है खर्चा न ठीक है अब आगे बढ़ते हैं economic order quantity निकलती कैसी है इसका formula में आपको दिखा देता यह रहा economic order quantity को निकालने का formula यह formula क्या है square root में 2 multiplied by A multiplied by O divided by C यहाँ पर A मतलब क्या है annual requirement of raw material यानि पूरे साल में कितना raw material खरीदेना है ओ मतलब ordering cost per order एक बार order करने में कितना खर्चा आएगा पिर है carrying cost per unit per annum अगर मैं एक unit को अच्छे से अपने गुदाम में safely रखूँ तो पूरे साल में इस पे कितना खर्चा आएगा यह formula याद कैसे करना है यह मैं आपको बताता हूं ध्यान देना इस formula को याद करने के ट्रिक में देना चाहता हूं और यह ट्रिक मैं आपको इसलिए देता हूं क्योंकि exam के अंदर कई बार student formula ही गलत लिग देते हैं इसलिए answer गलत आ जाता है पर अगर answer गलत आया भाई तो number नहीं मिलेंगे तो ध्यान देना इस formula को याद करने की technique में आपको दे रहा हूं तो कैसे करना है देखो मान लो एक लड़का है वो उसका किसी गली में किसी से पंगा हो गया मान लो दो लड़के हैं भारी बरका में उनसे पंगा हो गया अब वो लड़का उन दोनों को ना ध आ जाओ तुम दोनों को दोनों आ जाओ आ जाओ एफ और आ जाओ A, O, C ना लिखके A, C, O लिख देता है, इससे answer में convert हो जाती है, तो याद क्या से करेंगे, कि तुम दोनों के दोनों, इसको आप लिख में सकते हो, तुम दोनों के दोनों, फिर A for आ जाओ, A से आ जाओ, open challenge है, तुम दोनों के दोनों, A for आ जाओ, open challenge है, काट दूँगा, यह वाले formula को याद करने का, एक और trick है, अगर मान लो, अगर आपको जिंदगी में हमेशा खुश रहना है, life or enjoy करना है, पैसे कम हो, ज्यादा हो, जो भी हो, लोग आपको approach करें कि यार, इस बंदे में दमए, यार मिस दोस्ती करने हैं, तो क्या बनना पढ़ेगा आपको, cool, त आपको maintain करनी है, एक angle of coolness, angle of coolness, आपको अपने दे डाली है, एक angle of coolness, इससे क्या होगा, लड़कियां प्रभावित हो जाती है, impress, अगर आप ज्यादा cool दिखोगे ना मेरे भाई, तो जिन्दगी के मजिल होगे, और cool रहना भी चाहिए है, धोनी, कहते है cool रहता है, तो य quantity, ठीका न, economic order, quantity, तो यह तो formula था, अच्छा, इस formula की derivation कैसे हुई, तो भाई, इस formula की derivation तो मैंने सिखाई है, regular वाले batch के अंदर, आईए, आपको simply formula याद तरना है, अच्छा, कई बार question के अंदर बोलता है, annual ordering cost निकालो, कई बार बोलता है, annual carrying cost निकालो, तो भाई, annual ordering cost न पूरे साल में कितने बार order place करें, multiplied by ordering cost per order, पूरे साल में कितनी बार order place करें, कैसे निकालो, भाई, मालो, पूरे साल में, एक लाख units order करनी थी, और मालो, एक बार में, 10,000 units का order कर रहे हैं, तो पूरे साल में, कितनी बार order place करना पड़ेगा, 10 बार, कैसे निकाला आपने, आ यानि annual requirement of raw material divide by q, यानि एक बार में कितना order किया, तो a बटा q, यहाँ आजाएगा total number of orders, multiplied by क्या करतेंगे हम, o, o से हम denote करते हैं, ordering cost per order, यह बताया मैंने आपको भी, o से हम क्या denote करते हैं, ordering cost per order, तो यह formula मैंने यहाँ पर लिख दिया है, annual requirement of raw material, divided by quantity ordered each time, multiplied by ordering cost per order, यानि a बटा q, multiplied by o, अब आगे आजाओ, annual carrying cost, तो भाई annual carrying cost क्या होती है, annual carrying cost का मतलब है, units को on an average, अपनी factory में, अपनी गुदा में, रखने में कितना खर्चा आता है, तो भाई हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे, एक unit को, एक साल, maintain करने में कितना खर्चा आता है, पहले तो वो बताओ, यानि कि C बताओ, पहले तो C, यह था ना C, carrying cost per unit per annum, तो यह रहा भाई C, यानि average carrying cost per unit per annum, और इससे multiply कर देंगे, फिचि average units, ध्यान देना, order units नहीं, average units, इसका logic में आपको चलो बतायता हूँ, ध्यान देना, मुझे निकाल लिए, on an average, पूरे साल बे कितनी carrying cost लगेगे, तो माल लो, यह आपका पूरा महिना, यह एक महिना है, माल लो, one month, समझाने के लिए लिखाए मैंने, one month, माल लो, आपका पूर करी आपने, 1000 kg of raw material, फिर consume होते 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 यहाँपे केतना हो गया 0 kg, तो मैं आप से पूछो, कि भाई, आपकी monthly carry cost कतनी है, तो बताऊ ज़रा, कैसे निकालोगे आप, आप बोलोगे सर, 1000 पे निकाल दो 1000 kg गुना C अगर आपने मुझे बोला 1000 kg गुना कर दो C C क्या मेरा carrying cost per unit पर है नब तो मैं बोल रहा हुँ गलत है क्यों भाई यहाँ पर 1000 है नहीं आखरी में तो भाई 15 तारिक के बाद 1000 होंगे ही नहीं हर रोज क्यम होते जा रहे हैं भाई तो कलता है फिर अगर आप बोलोगे carrying cost का निकालने के लिए आप average निकाल लो सर एवरेज average क्या निकलेगा opening stock plus closing stock divided by यानि कि 1000 kg plus 0 kg इसका मतलब क्या है कि मेरा closing stock हमेशे क्या होगा 0 और opening stock क्या है मेरा quantity order तो यानि मैं बोलूँगा Q plus 0 divide by 2 यानि Q by 2 Q plus 0 divide by 2 यानि Q by 2 इसका मतलब क्या होगा average inventory निकालने के लिए करना पड़ेगा मुझे Q by 2 multiplied by करना पड़ेगा C और C क्या है मेरा carrying cost per unit तो ऐसे आएगी मेरी annual carrying cost तो question में अगर बोलता है annual ordering cost निकालो formula याद रखना annual carrying cost निकालो formula याद रखना एक खर्चा और रदा इसके लावा इसको हम बोलते हैं purchase cost क्या बोलते हैं इसको purchase cost चरीए अब बात कर लेते हैं safety stock की कई बार कुछ company या maintain करती है safety stock कई बार ऐसा होता है आप जब भर के बार जाते हो तो आपको आप एक रोड रुपे दिये हजार रुपे रखते हैं आप पर्स के अंदर बट उसके अलावा एक chore pocket भी होती है कुछ लोग अपनी socks के अंदर 100 रुपे 200 रुपे रखते हैं वो क्या है chore pocket कुछ लोग अपनी अंदर वाली जब में 200 रुपे रखते हैं क्याने का मतलब safety अगर मेरा फर्स चूरी हो जाए तो यह पैसों से घर तो आ जाओंगा इसी तरह company के अंदर होता है safety stock safety stock का मतलब है कि कभी भी production ना रुके हमेशा calculator company के अंदर बनते रहें तो safety stock की carrying cost और ordering cost कैसे निकालते हैं ध्यान देना जब मैं safety stock की carrying cost निकालूंगा तो q by 2 नहीं करूंगा because safety stock units पूरे साल में सेम रहती है जितना opening उतना ही closing अगर मैंने अपनी company में बोला कि भई 1000 calculator के material आप हमेशा on an average store करके रखो अपने पास चाहे production हो चाहे ना हो तो मेरा average stock क्या हो गया opening plus closing divide by 2 और वो मेरा save है शुरू में कितना था 1000 आखनी में कितना था 1000, 1000 plus 1000, 2000 divide by 2, 1000 तो कुल मिलाकर safety stock वाले case में हमें average करने की requirement नहीं है सीधे हम safety stock unit से carrying cost को multiply कर देंगे और आजाएगा carrying cost of safety stock safety stock economic order quantity से अलग होता है economic order quantity का मतलब है एक बार में कितनी quantity का हम order करें और safety मतलब होता है extra हमने material खरीद कर रखा हुआ है पिर आता है ordering cost of safety stock अगर question आपको बोलता है safety stock की ordering cost निकालो तो बहुत simple है safety stock एकटा करने के लिए हमने कितनी बार order दिया multiplied by ordering cost per order यानि की multiplied by अच्छा मजे की बात देखो अगर safety stock पिछले साल से carry forward कर रहे हो मतलब इस साल आपने कुछ नया order नहीं किया safety stock के लिए तो ordering cost क्या होगी zero क्यों भाई इस साल तो हमने order नहीं किया यह दो material पिछले साल से ही रखा हुआ है तो zero अच्छा इनके safety stock is ordered in the current अगर मानलो इस साल हमने order किया है formula वही है number of order multiplied by ordering cost per order और normally safety stock आप एक ही order में company मंगा लेती है normally question में ऐसा हो सकता है कि एक बार में नहीं मंगाया हो दूबार ही मंगाया हो ऐसा possible है तो यह है आपका economic order quantity का concept चलिए अब इसके बाद करते हैं question आप आजाईए question number question number 4 आपको practice book मिली है question number 4 पे आजाईए question number 4 question number 4 को solve बढ़ते है question number 4 यहां पर नहींता हमे question number 4 question number 4 को बढ़ते है कहता है requirement number 1 कहता है compute economic order quantity and total variable cost for the following हमें economic order quantity निकालनी है annual demand 5000 units यानि हमें question में एद रखा है कितना 5000 units यह क्या है मेरी annual requirement of raw material कभी बार student confuse कर जाता है कि यहां पर demand word क्यों लिखा हुआ है हाला कि demand word technically तो गलत लिखा हुआ है यहां पर demand का मतलब है requirement हमें कितनी requirement है material की तभी तो मोटर करेंगे यार demand मतलब वैसे बेशना होता है but यहां पर demand word technically गलत है demand word का यहां मतलब है requirement यानि कि मैं अगर आपको बोलू कि demand word को काट के आप लिखे लो requirement आप समझाओगे annual requirement तो भाई 5000 units की annual requirement है उसके बाद दिखा unit price है 20 रुपए अच्छा 20 रुपए क्या है मेरा purchase cost per unit फिर उसके बाद है order cost 16 रुपए तो ओ मेरा क्या है ओ है मेरा ordering cost per order समझ के 16 रुपए रखा है मेरे को अज आप फिर रखा मुझे storage rate 2% per annum interest rate 12% per annum and obsolence rate 6% per annum बिसके लिए किसके बात कर रहा है यह बात कर रहा है carrying cost के मैंने अभी अभी आपको बताया carrying cost के अंदर अगर आपको interest cost, storage cost, obsolence rate यह दे रखा है इन सबको आप add कर दो यानि कि 2% plus 12% plus 6% कितना हो गया यह 12, 6, 18 और 20% तो 20% per annum per unit लेकिन ध्यान देना हमें carrying cost rupees में चाहिए तो जब भी carrying cost आपको percentage में गिवन हो उस carrying cost को आप purchase price per unit से multiply करेंगे यानि कि इस 20% को मैं multiply करूंगा unit price से जो किया 20 रुपए तो यह आ गया मेरा 4 रुपए per unit per annum क्या मतलब इस 4 रुपए का? एक unit को on an average carry करने में पूरे साल में 4 रुपए का खर्चा आता है अब मुझे निकालना है economic order quantity formula क्या था? तुम दोनों के दोनों आ जाओ तुम दोनों के दोनों आ जाओ open challenge है काट दूंगा घर में घुज कर या फिर angle of coolness तो 2 multiplied by A है मेरा 5000 वह है मेरा 16 और C है मेरा 4 तो निकाल लेता हूँ भई मैं यह आ गया मेरा 200 units this is my 200 units economic order quantity चलूंगा आगे question मुझे क्या बोला है question मुझे बोला है total variable cost निकालने के लिए answer को proper format के अंदर मैंने आपको already दिया हुआ है वहां से आप दिख सकते हैं तो यहां पर मैं थोड़ा abbreviation का इस्माल करूँगा समय को बचाने के लिए तो मुझे क्या निकालना है total variable cost अब ज़रा ध्यान देना मैंने आपको बताया थै कि total variable cost मतलब क्या क्या होता है direct material cost direct labor cost and direct expense और इस कोशन गंदर labor cost की बात नहीं करी गई है direct expense की बात नहीं की गई है तो यहां पर total variable cost का मतलब है total direct material cost direct material cost full form लिख दूँ direct material cost तो मुझे यह निकालना है total direct material cost तो खर्चे तीन तरीके के होता है एक होता है मेरा purchase cost यहनि खरीद नहीं कितना खर्चा आया तो ध्यान देना मेरे को खरीद नहीं है 5000 units और एक unit है 20 रुपे की तो 5000 गुना 20 कितना जागा यह यह आ गया एक लाक रुपे खिक है जी यह आगे मेरी purchase cost इसके बाद दूसरा खर्चा क्या था मेरा ordering cost ordering cost से निकालने का formula क्या था total number of orders multiplied by ordering cost per order total number of order के निकालने का formula क्या था a बटा q multiplied by o अच्छा यह मतलब क्या है यह मतलब है total annual requirement कितनी है जी 5000 units क्यों मतलब क्या है एक बार में कितनी quantity order की करेंगे वो मैंने अभी निकाला economic order quantity इसे को बोलते है q तो यह कितना है 200 units multiplied by मेरी ordering cost कितनी है 16 रुप है per order तो पांच हजार बटा 200 यानि 25 बार order करेंगे एक बार order करेंगे मैं खर्चार सोरी रुपएगा तो 25 गुना सोल हो गया मेरा 400 रुपए 25 गुना सोला कितना हो गया मेरा 400 रुपए इसके बाद मेरा carrying cost मुझे निकाल लिए annual carrying cost यह सारके सारे खर्चे annual है इसलिए काले formula क्या है q by 2 multiplied by c तो q कितना है एक बार में कितनी रुट्स का मुझे order करना है तो भाई वो है 200 अभी निकाला मैंने economic order quantity divide by 2 मेरा c कितना है c है मेरा 4 रुपए अभी निकाला था चार की requirement number 1 पूरी तरिके solve हो गई है ठीक है अब आते है requirement number 2 की तरफ requirement number 2 requirement number 2 में बुलता determine total variable cost that would result for the items if an incorrect price of 12.80 is used पुल मिलाकत इस question में कोई change नहीं है requirement number 2 बस यह बोल रहा है कि first वाली as it is से मानलो बस price को आप मानलो 12.80 पैसे यानि कि everything is same बस price हो कि हमानलो 12.80 पैसे यानि कि पहले हमने incorrect price ले लिया था जो की 20 रुपए था और यह 12.80 पैसे होना चाहिए था तो भाई कोई change नहीं है change इसका है बस price का यानि technically requirement number 2 के अंदर हम कुछ नया सीखने वाले नहीं है तो requirement number 2 आप खुच्चे solve कर लेना इसका answer मैंने आपको already यहां पर दिया हुआ है proper format के अंदर मैंने economic order quantity भी निकाली है मैंने वही purchase cost, ordering cost, caring cost और तीनों को टोटल निकाल दिया एक बाद verify कर रहा दूं कि आपको चलो verify कर वायता हूँ देखो यह मेरा सेम रहेगा 5000 units अच्छा ओ मेरा सेम रहेगा 16 रूपए ओ मतलब ordering cost मतलब caring cost per unit per annum तो मुझे करना था 20% of purchase price तो यहां पर 20% of purchase price मेरा कितना हो गया 12 रूपए 80 पैसे तो यह आगया मेरा 12.80 का 20% यह आगया मेरा 2 रूपए 56 पैसे अब लोग मेरे पास A B है मेरे पास O B है मेरे पास C B है मैं अराम से निकालूंगा economic order quantity economic order quantity आगया मेरे पास Q आगया 200 अब उसल मुझे क्या निकालना है purchase cost purchase cost क्या होता है पूरे साल में कितना खरीदना है पूरे साल में खरीदना है 5000 पूरे साल के रिखारण के पैसे गुना कर दो आगया 400,000 रूप़ पिर मुझे निकालना है ordering cost ordering cost निकालना का formula होता है A by Q multiplied by O A मेरा कितना है A मेरा 5000 पूरे साल के रिकारण कितनी है 5000 Q एक बार में कितना order करना है यह निकालना है 500 तो 5000 गुना O कितना है 16 रूप़ए ordering cost पर order यह आगया मेरा 320 रूप़ए फिर निकालना मुझे carrying cost formula क्या है Q by 2 multiplied by C तो भाई Q मेरा कितना है 2500 है divided by 2 और C मेरा कितना है 2.56 तो यह आगया मेरा 2.56 इसके बाद अगला कोश्चन करेंगे अपन अगला कोश्चन करेंगे अगला कोश्चन करेंगे चलो कोश्चन नमबर 21 करते हैं कोश्चन नमबर 21 तो कोश्चन नमबर 21 निकालो कोश्चन नमबर 21 जी लिमिटेड प्रडूसेश ए प्रडुक्त विच हैज मंतली डिमांड और 4000 उनिट्स धान देना मंतली डिमांड है मंतली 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 अगर मुझे निकालने हो पूरे सालिट क्या करना पड़ेगा मुझे 4000 उनिट्स को टुवेल वो मंत से मल्टिपलाई करना पड़ेगा तो यह आजाएगा मेरा 48,000 उनिट्स और यह क्या है मेरा ए एन्नूवल रिकवार्मेंट ऑस रो मैटेरियर्ट अब जान ध्यान देना आगे बढ़ते हैं यह ओंपूनेंट एक्स विच इस पर्चेज्ज एंट रुपीज ट्वनटी यई बीस रुपह कैमेरा पर चेज कोस्ट पर रिमट पॉर एवरी फिनिश प्रोट वर्यृंट प्रडग वनभी इनिट अवट इनिट्स बनाने के लिए एक ही चाहिए रो मैटेर्या तो भाई multiply कर दिया एक से कितना आगे मैं 48,000 the ordering cost is Rs. 120 per order तो ओ मेरा कितना है 120 रूपे and the holding cost is 10% per annum holding cost वालब carrying cost तो भाई 10% multiplied by कितना है purchase cost तो यह है आपका 20 रूपे तो यह आगे आपका 2 रूपे 2 रूपे पर यूनिट पर थीक है 2 रूपे पर यूनिट पर question है क्या बोला you are required to calculate economic order quantity चलो भाई economic order quantity निकाल लेते है square root में 2 multiplied by angle of coolness a कितना है मेरा 48,000 o कितना है मेरा 120 और c कितना है मेरा 2 यह आगया मेरा 2400 यूनिट्स क्या मतलब इसका इसका मतलब है यह company को अगर अपनी material cost कम करनी है पूरे साल की तो एक बार में 2400 यूनिट्स का order देना चाहिए ठीक है यानि एक बार में 2400 यूनिट्स मंगाने चाहिए पूरे साले मंगाने कितने है 48,000 तो 2400 मंगाओ 2400 खतम हो जाए फिर 2400 मंगाओ फिर वो खतम हो जाए फिर 2400 मंगाओ यह तिर रिक्वार्मेंट नमबर वन आओ रिक्वार्मेंट नमबर टू कहता है इव दा मिनिमम लॉट साइज तो बी सप्लाइड इस 4000 यूनिट्स वाट इस एक्ट्रा कॉस्ट कम्पनी हैस तो इंकर ध्यान देना हमने क्या बूला सप्लाइड को एक बार भी 2400 बंगाएगे सप्लाइड क्या बूला ओ भाई साब ओ होश में आजाओ भाई साब 4000 का लॉट है हमारा हम 4000 से कम सप्लाइड करते ही नहीं है जैसे मालो मैं किसी विजिटिंग कारड वाले भई आपने चला जाओ मैं बोलू मुझे विजिटिंग कारड बनवाना है उसने बुझा कितने बनवाना चाहते है आप मैंने बुला पचास ओ बुलेगा भाई साब क्या कर लो सर कम से कम 200 और 300 का लॉट है हमारा इससे कम नहीं बनाते हम समझ गया तो यह कह रहा है कि अगर minimum lot 4000 units है यानि मालो कमपनी के मजबूरी है कि 4000 units तो order करनी पढ़ेंगे इससे कम वो order ही नहीं कर सकते हैं तो बताओ कितनी extra cost company को incur करने पढ़ेगी हमने क्या बोला अगर 2400 unit वो order करते हैं एक बार में तो भाई cost आएगी कम ordering cost भी कमाएगी carrying cost भी कमाएगी कुल मिलाकर total direct material cost कमाएगी लेकिन इसके अलावा किसी और unit level पर अगर order करेंगे तो ज्यादा आएगी cost तो कितनी ज्यादा आएगी question हमसे पूछ रहा है चलिए बनाते हैं solution को requirement number 2 देखो एक तो माल लेते हैं अगर order करें economic order quantity 1200 units एक बार में कितना order करें? 2400 तो कितना खर्चा आएगा और एक बना लेते हैं कि अगर हमें 4000 order करनी पड़े तो कितना खर्चा आएगा क्यों? दोरों के difference form क्या बोलनेंगे? extra cost चलिए सबसे पहले बात करता हूँ purchase cost ही खरीदे की cost पर unit तो भाई चाए 2400 order करो एक बार में चाए order करो 4000 पूरे साल में हमें खरीदना है 48000 units तो भाई 48000 units multiplied by क्या purchase price है? 20 रुपए 960 यहाँ पर भी 48000 units multiplied by 20 रुपए कितना आ गया? 960 यहाँ यह तो दोनों में same ही रहेगी because पूरे साल में खरीदने मुझे 48000 ही है चाए में order कितना का भी करूँ एक बार में पिर अगले में आते हैं अगला मानलो ले रेते हैं ordering cost ordering cost क्या formula ordering cost का? A divide by Q multiplied by O पूरे साल में कितने order? multiplied by ordering cost per order तो भाई पूरे साल में कितने requirement है? 48000 के एक बार में कितने order कर रहे हैं यहाँ पर? 2400 तो 48000 बटा 2400 कितना आ गया? यह आ गया मेरे 20 order multiplied by ordering cost per order कितनी है? 120 रुपए तो 20 गुना 120 कितना आ गया? 2400 रुपए खर्चा आ गया? अच्छा अब चेक करते हैं 4000 के level पर पूरे साल में कितने requirement है? 48000 कि एक बार में कितने order कर रहे हैं? 4000 इसका मतलब है पूरे साल में हमें 12-12 order place करने पड़े है multiplied by ordering cost कितनी है मेरी per order? 120 रुपए तो total ordering cost कितनी हो गई है मेरी? 14-40 रुपए अच्छा जी इसके बाद निकालता हूं carrying cost carrying cost निकाले का formula है Q by 2 multiplied by C एक बार में कितना order किया है? 2400 divide by 2 multiplied by carrying cost ध्यान देना जड़ा carrying cost क्या थी मेरी? carrying cost carrying cost क्याती है मेरी? 2 रुपए पर यूनिट पर एनम आव दो से multiply कर दें कितना आगया है? 2400 रुपए यहाँ पर Q by 2 मतलब 4000 मेरा ordering quantity है divide by 2 multiplied by carrying cost पर यूनिट पर एनम यह आगया मेरा 4000 आई एड़ करते है 960 प्लस 2400 प्लस 2400 तो यह आगया 9,64,800 अच्छा यहाँ पर कितना खर्चा आएगा? 960 प्लस 1440 प्लस 4000 तो यहाँ पर आगया? 9,65,440 तो ध्यान पेना चाना cost मेरी बढ़ गई है न? यहाँ पर वहाई 9,64,800 यहाँ पर है 9,65,440 difference केतना है? 9,64,800 माइनस 9,65,440 difference है 6,44 रुपेगा इसका मतलब क्या है? extra cost to company है मेरी 640 रुपेगा when economic order quantity is 4000 units अगर एक बार में 4000 units का order करे तो भाई इतना खर्चा company को extra bear करना पड़ेगा चलिए require में नमबर 3 तो देखो यहाँ से मुझे यह पता पड़िया कि economic order quantity के अलावा किसी और order size पर order करने से मेरी total cost बढ़ जाती है total, direct, material, cost मेरी बढ़ जाती है अच्छा अगला बोलता है what is the minimum carrying amount what is the minimum carrying cost company has to incur minimum carrying cost minimum carrying cost आओ compare करें minimum carrying cost यहाँ पे कितना कर चो रहा है 2400 और उस पे कितना कर चो रहा 4000 तो भाई minimum carrying cost कितनी होगी मेरी 2400 रुपए, simple जहीं बात है क्यों? तो मेरी minimum carrying cost है 2400 रुपए किस लेवल पर? economic order quantity size यानि कि एक बार में अगर मैं 2400 units का order करता हूं तो खर्चा आएगा minimum carrying cost 2400 रुपए गा तो लो जी यह जो मेरा question number 21 है complete हो गया है इसके बाद कौन सा करें? चलो, question number 15 पे आते हैं question number 15 पे आजाओ question number 15 पे आजाओ question number 15 question number 15 यह जो, question number 15 चलिए पढ़ते हैं इसके answer को verify कर लेते हैं एक बार बहुत simple question है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अनिलायन कंपणी बाइस इस एनुवल रिक्वार्मेंट ओफ 56,000 उनिट्स इन शिक्स इस्टॉर्मेंट देखो, इसकी एनुवल रिक्वार्मने कितनी है? यानि एक कितना है? 35,000 उनिट्स इन शिक्स इस्टॉर्मेंट यानि एक बार में कितना ओडर कर रहे हैं यह स्वकत ही है? यहाँ से बढ़े पताबड़ा एक बार में कितना ओगा रहे हैं छेह जार इनिट कोश्ट रुपी वन ये क्या मेरा पर्चेस कोश्ट पर इनिट एड और ओर इंट कोश्ट इस पच्छिस यानि ओ मेरा कितना है पच्छिस रुपर दा इनवेंटी केरिंग कोश्ट इस एस्टिमिटेट एड 20 परसेंट ऑफ यूनिट वैल्यू अगर 20 परसेंट यानि 0.20 दिस इसमाइग केरिंग कोश्ट पर इनिट पर इनम पाइंड दे टोटल एनुवल कोश्ट ऑफ एग्जिस्टिंग इन्वेंट्री पॉलिशी क्या मतलब है यानि कि अभी एट पर्जेंट साल में छे बार ओर करते हैं तो बताओ कितनी एनुवल कोश् टोटल एनुवल कोश्ट तो देखो यहां पर ना टोटल एनुवल कोश्ट के अंदर सबसे निकाला गया है ओर्डरिंग कोश्ट ऑर्डरिंग कोश्ट क्या है टोटल एनुवल ओर्डरिंग कोश्ट क्या है टोटल नमबर ओफ ओडर मुल्टिप्लाइड वाई ओर्डिंग कितना आगा यह देड़ सो रुप है this is my ordering cost at present जो present policy है उसकी अच्छा इसका निकारना मुझे annual carrying cost formula क्या है q by 2 multiplied by c तो क्यों मेरा कितना है एक बार में कितना order कर रहे है यहां पर आपके मन में आ रहा होगा मैंने purchase cost को एड क्यों नहीं किया यहां पर आपके मन में आ रहा होगा मैंने purchase cost को तो एड क्यों नहीं किया तो यह answer institute का है उन्होंने purchase cost को यहां पर एड नहीं किया है लेकिन मैं अगर अपना इसके उपर advice जैसरेशन दूँ तो purchase cost को भी इसके अंदर add करना चाहिए हमें ठीक है हमें एड करना चाहिए purchase cost को भी annual cost निकालते वक्त ठीक है तो exam में अगर यह question आएगा तो आप purchase cost को भी add करेंगे और आप नोट भी लिखेंगे कि purchase cost is also a part of total annual cost ठीक है ना फिर अगला है how much money can be saved by economic order quantity अब यह कहरा है कि अगर economic order quantity में हम order करें तो खर्चे में कितनी कमी आई कितना फायदा होगा हमारे को आईए पहले तुम क्या निकालेंगे कि कितनी है economic order quantity तो देखो हमें A पता है 37,000 units हमें O पता है 25 रुपए हमें C पता है 20 पैसे तो भाई 2 गुना A गुना O divided by C square root में तो कितना आ गया है मेरा 3000 यारी कि इस company ने अगर economic order quantity वाले formula को follow किया होता तो एक बार में 3000 units का यह order कर रही होती अब मुझे क्या निकालनी है saving कितनी हुई तो ध्यान देना जब मैंने यहाँ पर purchase cost को add नहीं किया है जो कि करना चाहिए था हाला कि मैं आपको इसका logic दूँगा ऐसा क्यों नहीं किया गया है इसके पीछी भी logical point है क्यों add नहीं किया गया है तो मैं जब यहाँ पर निकालूंगा इनुवल कोस्ट तो अभी पच्छेस को मैं add नहीं करूंगा मैं क्या निकालूंगा बस ordering cost and carrying cost ordering गाले वही formula वही formula भाई ए बटा क्यों multiplied by ओ ए कितना है मेरा पूरे साल में कितना चाहिए 36,000 युनिट्स एक बार में कितना order करूंगा थीने जार यूनिट्स तीने जार यूनिट्स कहां से आया है यहां से आया हो कितना है मेरा 25 पाई इनृट तो 25 गुना 12 कितना हो गया 25 ट्वेल्ब तीज़ें अब मुझे निकालना है कैडिंग कोस्त फॉर्मुला क्या है q by 2 multiplied by c q मेरा कितना है इसका फॉर्मुला क्यू बाइट उ मल्टिप्लाइट बई सी यू मेरा कितना है 3000 इंट्स 2 c कितना 0.20 कितना अगया 300 रुप है रोटर कितना अगया 600 रुप है सिंपली बता दो कितने का फायदा होगा 500 रुप है पहले कितना खर्च कर रहे थे हम साड़े 700 अगर economic order quantity पे order कर दें कितना खर्च कर रहें 600 तो फायदा कितने का यह यह था इसका requirement का answer question ने क्या पूछा था हमसे कि how much money can be saved by economic order quantity ठीक है पर्चेस कोश्ट तो क्यूंकि मैं यहाँ पर एड नहीं करा था इसलिए मैं यहाँ पर भी एड नहीं करा अब सवाल क्या है लोजिक लिए तो पर्चेस कोश्टों दोनों में add करना चाहिए था बर दोनों में add क्यों नहीं किया इसके पीछे भी एक logic है जो मैं आपको समझा देता हूं और वो logic सिर्फ इतना सा है कि दोनों case के अंदर purchase cost same होगी दोनों case के अंदर purchase cost same होगी इसलिए net saving पर कोई effect नहीं करने है 30,000 कोश्ट इतनी है एक रुपए तो अगर मैं यहां पर add करता purchase cost तो कितनी आती 36,000 उनिट्स गुना एक कितनी आती 30,000 रुपए अच्छा और यहां पर भी कितना add करता फिर में purchase cost वही 36,000 रुपए तो कुल मिलाकर यहां पर कितनी कोश्ट आती पिर 36,750 और यहां यहां पर आपकी आती 36,000 प्लस 600 यानि 36,600 दोने का difference निकालो, difference क्या था, difference और 500 रुपए यहां तो क्योंकि मेरी net saving 500 रुपए की ही आती, चाहिए मैं purchase cost को add करूँ दोनों में या add नहीं करूँ इसलिए शायद institute ने यहां पर purchase cost को add नहीं किया है, लेकिन मेरी opinion से purchase cost को दोनों में add करना चाहिए था, और exam में अगर एक कोश्ण आता है, तो भी आप purchase cost को दोनों में add करेंगे, ढ़िक है ना, दोनों को purchase cost, purchase cost दोनों में add करेंगे, फिका जी, आगे बढ़ते हैं, इसके बाद एक question number 3, इस concept के उपर, उसे आप खुच्छे कर लेना, बहुत simple question है, answer आपको दे रखा है मैंने, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला concept करें, आओ जी, अगला concept, अभी तक मैंने क्या सीखा, अभी तक मैंने ये सीखा है, कि economic order quantity, size पे order करने से, हमेशा cost कम आती है, ठीक है न, अभी जो आखरी question हमने किया, उसमें देई हुआ, कि economic order quantity पे order करने से, हमेशा मेरी cost कम आती है, तो सवाल ये है, कि क्या हमेशा, will always economic order quantity size be optimum order size? क्या मतलब है, optimum से? optimum मतलब, वो order size, जिस पर मेरी cost कम होगी, क्या ऐसा हमेशा होगा? पहले क्या बोला? economic order quantity पर करने से cost कम आती है, अगला concept क्या आगया, क्या ऐसा हमेशा होगा क्या? तो भाई साब, इसका answer है no. खेले गया दिमाथ? अब ही तो जो भी question मैंने किया, मैंने क्या बोला? कि भाई साब, economic order quantity पर order करने से आपकी cost कम आएगी, बट क्या ऐसा हमेशा होगा? answer is no. क्यों? और कहां? देखो, अगर, अगर supplier ने मुझे bulk purchase करने पर heavy discount दे दिया, तो bulk order करना मेरे लिए ज्यादा फायदे मन्द है, बले economic order quantity पर order ना करो, example के लिए, मान लो, मैंने online website से एक shirt order की, खर्चा आरा कुरेरे का 200 रुप है, कितने का पढ़ रहा है shirt मुझे? सातरा सोगा पढ़ रहा है, बट मान लो, उस online website ने मुझे एक bulk offer दिया, ने बोला, सर, अगर आप दो shirt एक साथ खरितते हो, अगर आप दो shirt एक साथ खरितते हो, तो आपको हम दोनों shirt दो हजार रुपए में दे रेंगे, क्या समझे? यानि कि सिर्फ पान सो रुपए एक्स्ट्रा खर्श करने से, मेरे को एक और additional shirt मिल रही है, तो यहां पर भले ही, मैं एक के जगे दो shirt order करूँ, मुझे ज्यादा फायदा होगा, यानि कंपनी वाले case में भी ऐसा हो सकता है, कि कोई supplier हमें offer दे दे, कि भाई साब आप अगर इतनी quantity का order एक बार में करोगे न, आपको मैं discount दूँगा, तो भाई इस case के अंदर ऐसा हो सकता है, कि हम वही bulk quantity में order करें, जिसमें supplier order करवाना चाहता है, ख्यूंकि हमारी total direct material cost उस case में कम होगी, तो optimum order size may not be economic order quantity, जरूरी नहीं है, कि economic order quantity formula से निकाला गया order size आपका optimum हो, if discount for bulk purchase is given, bulk purchase का मतलब होता है, ज्यादा quantity में order देना, अब मैंने क्या बोला, order size involving minimum material cost, shall be optimum order size, इसका मतलब क्या है, कि हम दोनों level पर क्या निकालेंगे, total material cost, economic order के level भी निकालेंगे, और उस bulk order के level भी निकालेंगे, और जहां पर हमारी total direct material cost कम आएगी, वही order size हमारे लिए optimum order size कहलाएगा, वही हमारे लिए optimum order size कहलाएगा, यानि मैंने क्या बोला, एक हमारा economic order quantity है, एक हमारा bulk order है, तो मैंने बोला, यहाँ पर निकालेंगे purchase cost, यहाँ पर निकालेंगे carrying cost, यहाँ पर निकालेंगे ordering cost, तिनों को add कर लेंगे, और जहाँ पर total cost कम होगी, उसी के भी spread कर लेंगे, ठीक है ना, उसी को हम add, उसी को हम order कर लेंगे, उसी को हम हमारा होगा optimum order size, अगर मालनों यह कम हुआ, हम बोलेंगे यही best है, अगर यह कम हुआ, हम बोलेंगे यही best है, ठीक है, चलिए, चलिए जी, कोशन नंबर, कौशन नंबर, कौशन नंबर, कोशन नंबर, 19 निकाल लेजिए, और उसे पढ़ना चालू करिए, कोशन नंबर 19 को पढ़िए, कोशन नंबर 19, मन में सोची एक बार, आंसर मत देखना, कोशन नंबर 19, चलिए, मैं बढ़ता हूँ, EXE Limited, EXE Limited, has received an offer of quantity, discount on its order material as under, तो उसे ने क्या आमें offer दिया, बोला, price per ton and tons, क्या बोलता है, कि मैं price लोगा, 1200 रुपे per ton, अगर आप 500 ton से कम order करोगे, ठीक है, अगर 500 ton से ज्यादा, बनला 500 ton या उससे ज्यादा, पट 1000 से कम करोगे, तो 11,60 रुपे लगाऊंगा, discount बिल रहा है, अगर 1000 या उससे ज्यादा, मगर 2000 से कम, तो 11,60 रुपे लँगा, ठीक है, 2000 या उससे ज्यादा, मगर 3000 से कम, तो 11,40 लँगा, अच्छा, 3000 या उससे ज्यादा, तो 11,20 लुँगा, ध्यान देना, कोशन ने मुझे क्या बोला, अलग-अलग order size दिये जिन पर अलग-अलग price है और price दीर-दीर कम हो रहा है तो मेरी समस्या यह है कि मैं कितना order करूँ क्योंकि economic order quantity वाला formula तो ऐसे कि इसमें लगी नहीं सकता आगे बढ़ते हैं The total, the annual requirement for the material is 5000 ton एक बात तो clear है कि पूरे साल में 5000 ton माल खरीदना है ordering cost per order is 1200 रुपए यानि ordering cost कितनी है मेरी 1200 रुपए per order the stock holding cost is estimated at 20% of material cost per annum यानि carrying cost कितनी है मेरी 20% multiplied by किस से करना है मुझे multiplied purchase price या कहलो purchase cost से अब मजे की बात क्या है यहां पर पांच अलग अलग प्राइज है तो यह तो confirm हो गया कि अगर मैं compare करे बिना किसी भी order size पर order कर दूँगा तो मेरी cost बढ़ जाएगी तो मैं check करूँगा आईए तो requirement number one पढ़ते हैं you are required to compute most economical purchase level underline करो words को most economical purchase level यानि कितना purchase करें कि cost सबसे कम आए economical मतलब cost सबसे कम आए इसको बोलते हैं trial and error method जिसका हम इस्तमाल इस वाले question में करेंगे trial and error method करें question को चली करते हैं requirement number one की बात कर रहा हूं पहले समझ रहा है आपको answer चाहें तो बाद में note कर लेना जैसे answer आपको दिया हुआ है देखिए यहां पर पांच अलग-अलग range है range पहली क्या है less than five hundred less than five hundred दूसरी क्या है 500 and less than one thousand तीसरी क्या है one thousand and less than two thousand पर उसके बाद two thousand अब सवाल यह है कि यहां मुझे निकालना है most economical purchase level निकालना तो मुझे क्यों ही है ध्यान देना चराब ऐसे केस में लगाना पड़ेगा trial and error method वह होता क्या है ध्यान दो क्यों क्यों मतलब एक बार में कितना order करना है अब मज़े की बात है trial and error जैसे कि नाम से मुझे पता पढ़ रहा है कि यहां पर मैं trial and error के बेस पर answer निकालूँगा यहनि try करूँगा गलती होगी फिर try करूँगा फिर गलती होगी ऐसा हो सकता है अच्छा यहां पर ना क्यों मुझे एल्जियूम करना पड़ता है एल्जियूम ध्यान तो जरूँगा खास बात है बहुत खास बात देखो यहां पर लिखा 3000 जब भी क्यों करेंगे नीचे चालू करेंगे 3000 अबाव तो यहां पर एक बार में तीन हजार autor करूं तो यहां तो यहां सेन म Sara with यहां से आया मेरा घ्रिख I झ्यों जों कि रेंज है जासे रेंज शुरू हो रही तो जहां से रेंज शूरू हो रही है वही पहला जाल बनता है मेरा अज्ञुूर्ण quantity, क्या बोलते हैं इसको assumed, फिर इसके बाद यहाँ पर assume करूँगा मैं अगर मैं 2000 और करूँ एक बार में तो यहाँ पर अगर मैं एक बार में 1000 और करूँ यहाँ पर अगर एक बार में 500 और करूँ, फिर यहाँ पर आप क्या बोल दोगे, 0 बट 0 नहीं यहां पर लेज़नाँ 400 आप 300 भी ले सकते हो समझ गए तो यह सब क्या है मेरा assumption इसका नाम क्या है trial and error method तो यह पांच अलग लग सेंदियों में ले लिए कि अगर एक बार में 400 अगर एक बारे 500 करूं या 1000 करूं या 2000 करूं या 3000 करूं तो मुझे यह बता दो यह कितनी आएगी मेरी total direct material cost तो भाई क्या फर्मूला है purchase cost प्लस ordering cost प्लस carrying cost क्या बने जाते है मेरी total direct material cost तो निकालनी पड़ेगे मुझे सारी चलिए निकालता हूं पहरे purchase cost प्रचीज कॉस्ट प्रचीज कॉस्ट मतलब क्या होगा पूरे साल में कितना खरीदना है multiplied by purchase cost per unit तो भाई पूरे साल में कितना खरीदना है कि यह वार में चाना च्रूंज पार्टेट ने पांच हजार कर ऌदचेहांर लाइचाय अगर लेस्टें प्रेंच फी奶 होड़े साल में खरीदना कितना पांच हजार कर दर जारम में कितना है 500 हो तो प्राइज पर रिटन कितना है 1200 रुप है अगर 5000 से ज्यादा बट लेस देन 1000 कितना प्राइज है 1180 तो मुल्टिप्लाइट बाइज 1180 अगला प्राइज 1160 इसके बाद अगली रेंज का 1140 और आखरी में 1120 तो निकालने इसको यह कितना आ रहा है 60,00,69, Iliazaga 58,00,67,000,56,00,6,00,00 तो तो चलिए टोटल नमबर ओफ और निकालता हूंगे नमबर ओफ और्डर्स फॉर्मुला क्या होता है एबटा क्यूँ इसमें एक पइंट सिखने को मिलेगा आपको ध्यान देना ज़रा है एबटा क्यूँ क्यों कितना मेरा 400 यह मेरा कितना है 5000 तो करो 5000 बेटा 400 कितना आएगा 12.5 कितना रहा है 12.5 इसका मलब क्या है कि मुझे साड़े बारा बार करना पड़ेगा बट क्या ओडर कभी डेसिवल में हो सकता है ौडर कभी तॉडर हो सकता है और हमेशे क्या होगा। वूल नमबर यह तो एक बार करोगे या दो बार करोग या चार बार करोगे। मनलब order कभी भी डेसिमल में फ्रेक्शन में नहीं हो सकता तो यहां पर कितना आएगा पांच हजार बटा चार्टा कितना आरा 12.5 तो यहां पर क्या लिखेंगे 12.5 आंसर इस नो यहीं कि यहां पर पांच हजार बटा 2,000 जान देना पांच हजार बटा 2,000 जान देना पांच हजार बटा 2,000 फ्रेक्शन में आएगा यह 2.5 कितना इसे कर देंगे हम राउंड अप यहांने कि 2.5 ना लिख कर यहां पर लिखेंगे 3 फिर पांच हजार बटा 3,000 कितना आएगा 1.66666 नमबर अफॉर्टर कितने 2 अब मुझे निकालना है ओर्डरिंग कॉस्ट तो यह रा ओर्डरिंग कॉस्ट तो यह रा ओर्डरि कितनी है 1200 रुपाय तो यह रा ओर्डरिंग कॉस्ट पर हुआ नंबरर इसाने कितनी है 可以gen viral नगल निकालना कंज़ना वाडरिंग कॉस्ट पर हांगिया और फिर चेसे में क्या गए मेरी और इंग कोस्ट अब मुझे क्या निकाल लिए करिंग कोस्ट इंग कोस्ट का फॉम्विला क्या कि यू बाइट तो मुल्टी प्रॉटी पर्सेंट तो हर बार प्राइज मेरा छेंज हो रहा है पहले निज्व प्राइज कितना मेरा बारास रुप है दूसरी रेंज में 1180 इसी रेंज में 1160 तो मेरी क्यारिंग कोश्ट बार बार में प्राइज चेंज होगा नहीं दुज़रा कि यू राइटो तो 400 बटा दो गुना कितना मेरा पर्चिश पर यहां पर 1200 रूप है तो 1200 गुना 20% ठीक है फिर यहां पर क्या होगा 500 बटा दो गुना क्या परिशे पर आईज 1180 तो 1180 गुना 20% निकालो 500 बटा दो गुना 1 180 का 20% कितना आ गया 59,000 आउज है कि अच्छा फिर यहां पर हजार बटा दो गुना क्या प्राइज है ग्यारा सो साथ है गुना बीस परसेंट एक लाग सोला हजार फिर अगला दो हजार बटा दो गुना कितना है मेरा रेंज का प्राइज ग्यारा सो चालीज दो एट्थाइस फिर उसके वादे तीने जार बटा दो गुना ग्यारा सो बीस गुना बीस परसेंट वह फिर आगे मेरा 356 गर अग्यार यंच्वा Андीम साहँ उट्रवश कोष्ट निकाल ली औरिंग निकाल कर लें है टोटल अब इस स्वाइब आई है तोटल अब इस से सिट अब की आंसर में चाए शोला बचाते हैं कोर्शन नंबर 19 निकालते हैं यह जिए रहाई रहाई है रहाई है थ्रक्ष्ण नंबर 19 इस दिए तो द्यां दीजिए यह रही मेरी परटेश कॉस्ट यह सबसे कम खर्चा कहां पर हो रहा सबसे कम खर्चा हो रहा आपका उनसट इकतर उनसट बाइश यह आप उनसट बाइश के लेवल पर तो क्या बोलोगे आप हजार कॉंटिटी यानि एक बार में हजार टन का ओर्डर करना इस मोस्ट इकोनोमिकल पर्चेज लेवल यानि कि हम यह डिसकाउंट अविल करेंगे जो हजार लेस देन दो जार के बी इसको बोलता है будем ट्रायल और्एं अरेयर मेथड्र जब कोर्शन के अंदर अलग अलग पृज़ दिये हो मैं अलग अलग ऑडर साइज पर तो वहां पर हम कॉंटिटी को एंजिम करते हैं एजिम करने के लिए लोवर रेंज के बेस पर एस हिम करते हैं लोवर रमेंस के बे बनका अंसर आईये requirement number two solve परते है requirement number two क्या बोलती है इसी question की what will be your answer क्या बोलता है what will be your answer to the above question if there are no discount offered यानि discount भड़ा खत्म हो गया price fix हो गया पंदरा सुरूपे पर टन अब बता हो गया बता जेते हैं भाई जब price fix हो गया हम क्या रिकाल लेंगे economic order quantity हमें क्या चाहिए ए कितना है हमारा पांस हीजाओ टन हमें चाहिए ओ कितना है 1200 रूपे यह रहा हमारा ओ फिर हमें चाहिए C कितना हमारा 20% of आइस पिक्स हो कि यहांवे 1500 तो 20% पंदरा सु कितना है मेरा 200 रूपे लोजी निकालो economic order quantity स्क्वार रूट में तू मल्टिप्लाइट भाई एंगल अफ कूलनेस तो तू मल्टिप्लाइट भाई 5000 मल्टिप्लाइट भाई 1200 डिवाईट भाई सी यह आपा 300 यह आगया मेरा 200 तन यहानी economic order quantity कि हिसाब से हमें एक बार में 200 तन का order करना चाहिए अगर डिस्काउंट एविलेबल नहीं है तो ठीक है यह रहा रिक्वामें नमबर टू कांसर प्रॉपर फॉर्मेट में आपको यहां पर दे रखा इसके बाद यह कोश्चन होगे आपका कोश्चन नमबर 16 कोश्चन नमबर 16 पर आजाओ उसके आंसर को वेरिफाई कर लेते हैं कोश्चन नमबर 16 कोश्चन को कैसे करना है पूरा समझा दूंगा आपको और सॉलूशन आपको प्रॉपर फॉर्मेट में दिया गया है उससे आप आंसर को पूर तरीके से में करवा भी दूंगा यहां पर कोश्चन नमबर 16 पर आजो यह उपर वाला हिस्ता मिटा हैं तो जबंगे तोड़ ए कंपनी अंड़तेक्स पेशल pardon फ्रॉइंट क्वार इकूरिय अपक्वार पालेंच अपकर फ्रॉपर यह उदेन बॉल्ट क्या शुस्चन आपको यह क्या आपका यह उल्फर ग्या क्या मेरा रा मितिरियल फिर कॉट प्लेशिंग और नोd ृमशन पर यह क्या मिरा अजक purchase cost per unit फिर बोलता है carrying cost है per annum 20% तो मुझे अगर carrying cost निकालनी है per unit per annum तो 400 रुपए multiplied by 20% यह आगा है मेरा 80 रुपए अच्छा जी The company has been offered a quantity discount of 4% on the purchase of alpha provided the order order size is 4000 component at a time यानि कि अगर हम एक बार में 4000 units का order करें तो हमें 4% का क्या मिल जाएगा discount सबसे पहले requirement है compute the economic order quantity तो भाई क्या निकाल सकते हैं यह economic order quantity 2 multiplied by angle of coolness तो भाई 2 multiplied by a कितना है मेरा 8000 o कितना है मेरा 200 और c कितना है मेरा 80 यह आगा मेरा 200 unit इसका मतलब है कि एक बार में economic order quantity के फर्मिली के मतलब से हमने यह जान लिया कि हमें 200 का order करना चाहिए पिर बोलता है advise whether quantity discount offer can be accepted अगर हम एक बार में 4000 यूनिट का order करें तो क्या हमें फायदा होगा ठीक है भाई चेक कर लेते हैं कोशन नंबर सोला कर रहा हूं ने मैं तो भई क्या करूंगा मैं मैं बोलूंगा एक बार में अगर 200 और करें तो कॉस्ट क्या होगी या फिर एक बार में हम चाहर अजार ओडर करें तो कॉस्ट क्या होगी तो पहले का निकालोंगा में पर्चेस कोस्ट पर्चेस को फामला क्या होता है पूरे साल में कितनी रिक्वार्मेंट है मल्टी प्रचेस कोस्ट पर इनिट तो कितनी रिक्वार्मेंट है पूरे साल में कितना कितना है आठ जारी खरीदना मेरे को भाले एक बार में चार्जर का में और प्लेश करूं तो आठ हेजर गुना चार सो गुना ची आनवे परसेंट डिसकाउंट ने चार परसेंट का तो तीस लाग बातरे जार फिर के निकालता हूँ ओर्डरिंग कॉस्ट क्या होता फ़मुला ए बटा क्यू मल्टिप्लाइट वाई ओर्डरिंग कॉस्ट पर ओर्डर तो बताओ कितना और प्लेश करने पड़ेंगे या पर वही आठ हेजार रिक्वार्मेंट है एक बार में दोशो करते हैं यहां पर प्रडर करने पड़ेंगे 40 बार अधिल नंबर आ रहा है एक बार्ड़ कितना मेरा 200 रुपे पर आप पर अब इस दोंगा चालिस अब यहां पर डिक्वार्मिन को साल के आड़ जार एक बार और ऑड़ करना पड़ेंगा और ऑड्रिंग कास्के त को सिरा तां से लगधाय तो ए फिर आता हूं एंगे स्टेंग कॉस्ट में मेरे क्यों सब्सक्राइब क्यों शुन ही भी टूं गैंट क्यों मल्टिप्लाइब आस्ट्रॉ जो आपटा दो क्तुन मैं इसका घ्रेंग कोस्ट तो है चार देगा हूं यह 20% कश아서 मेरे में कि तो है यह आ जा देंड देंड और चाहरा तक कि द्यांज आ कि या पेटिवर्च कर रहा हूं दिवाइक टू प्रैस कितने हो फ्रच तरफ प्रसेंट था प्रसेंट प्रसेंट चार्च और फिरसेंट, गुने टुन्टी पर सेंट तो यह आगया मेरा 1,53,600 दोनों को add कर लेते हैं तो यह आगया मेरा 32,16,000 और यह आएगा मेरा 32,26,000 तो ध्यान देने जरह यहां पर cost ज्यादा है मतलब अगर 4000 लेवल पर हम बात करें cost ज्यादा है तो मैं क्या बोलूँगा don't accept discount offer don't accept discount offer since it would cost एक्स्ट्रा कितना खर्चा होगा एक्स्ट्रा डिफ्रेंस है आपका 10,000 अगर आपने एक बार में 4000 यूनिट्स का ओडर किया तो तो बात समझ में आ रही है जी एक बार में अगर 4000 यूनिट्स का ओडर किया तो ज्यादा खर्चा हो जाएगा 10,000 का तो मैं मैंने का बोला offer accept मत करों डिस्काउंट मिलने के बाद भी हमारी कोश्ट बढ़ रही है हमें नहीं चाहिए असा डिस्काउंट भी या चलिए भई आगे बढ़ते हैं अगला कॉंसेप्ट आपका फ्रिक्वेंसी ओफ ओडर एंड लीड टाइम फ्रिक्वेंसी ओफ ओडर का मतलब क्या होता है फ्रिक मां लो पूरे साल में खरीदना है चालीस हजार केज ओर केजिए एक बार में और करते हैं मान लो 2000 kg correct अच्छा क्या आप मुझे बता सकते हो कि पूरे साल में कितनी बार order करना पड़ेगा यानि कि total number of orders कितने होंगे पूरे साल में कितनी बार order place करना पड़ेगा formula होता है A बटा Q यानि कि 40,000 kg divide by 2000 kg इसका मालबागा 20 इसका मतलब है पूरे साल में 20 बार order place करना है क्या यह 20 frequency of order है answer is no 20 क्या है अब ज़रा ध्यान दीजिए मैंने बोला पूरे साल में 20 बार order place करने है तो मुझे यह बताओ हर दो order के बीच में कितना time gap होगा अच्छा इसका मतलब है माल लेता हूँ पूरे साल में अगर 360 दिन है और पूरे साल में मुझे 20 order place करने है तो कितना आगया यह यह आगया आगया अठारा 18 days कहलो इसको यह क्या आगया मेरा अठारा इसका मतलब क्या है कि हर अठारा दिन बाद मुझे order place करना है 2000 केजी का इसी को बोलते है frequency of order यानि हर 18 दिन बाद मुझे order place करना है 2000 केजी का अगर मालो आज एक तारीक है तो मैं एक तारीक order place करूँगा उसके बाद 19 तारीक order place कर दूँगा फिर उसके बाद फिर उसमे 18 और add कर लो तो यह है frequency of order यानि how frequently कितना frequently आपको order place कर रहा है यानि कितने दिनों के बाद formula मैंने आपको समझा भी दिया यह derivation है formula क्या है total number of days in a year divided by total number of orders total number of days in a year divided by total number of orders और total number of orders को निकालने का formula तो पहले से बता रहा है आपको a divided by q तो यह है मेरा frequency of order अगला concept है मेरा lead time leading time का मतलब होता है waiting time अगर माल लो मैंने किसी लड़की को propose कर दिया suppose करो माल लो यार आपके जहन में बैठी चीज़ उसने बढ़ा मैं सोच के बता दिया उसने चार दिन का मुझे time दिया कि चार दिन दो मुझे पर सोच के बता दिया तो चार दिन मेरे लिए लिए वेटिंग टाइम उसी तरीके से अगर मैंने आज और प्लेस किया है अगर मैंने आज और प्लेस किया है तो डेफिनिटली और आने मों कुछ समय लगेगा उस समय जो लगता है उसी को बोलते हैं निटीट लिटाइम यानि की टाइंग गया बिट्वीन डेट डेट और गएग डेट अफ रीसिविंग दॉड़र मालो अगर आपने 4 तारिका और प्लेस किया चार तारिक को और प्लेस किया दूर 16 और आपको मेल 8 तारिक को मिला तो ली टाइम कुतना हो गया 4 देस समझ गई है मैंने एक एज़ंपल लिए कि किसी कंपणीन ने मालो 4 नदीस किया और 8 नौमर उबर मतली सिभ गया तो चार दि सब्सक्राइब करें दिशाइडिंग और क्वांटिटी फॉर टू ब्रैंड्स ओफ लॉन फर्टिलाइजर शूपर गुरू एंड नेचर फॉन क्या निकालना चाहता है अगला एकनोमिक और क्वांटिटी आपको दिरकी फर्टिलाइजर की एनुवल डिमांड यानि की एनु इस ओर्टिलाइजर यानि आपको और रिंग पॉर्टिलाइजर फॉर्टिलाइज पर बाइज और अपको एंगल और कॉलनेस तीन देरका तो आप एकनोमिक और प्वांटिटी आण से निकाल लेंगे यह निकाल के मैंने आप दिखा भी रखिया इसे में कर नी रहा हूं तो एक प्रॉटिलाइज वाले में तो सुपर गृआन प्राइज ऑले में एक च्णिटी का ओडर करना चाहिए और नेचर गृआज़ वाले में ऐसी कौन्टिटी काओड़ करना चाहिए आगे बढ़ते हैं, for the economic order quantity, what is the sum of total annual relevant ordering cost and total annual relevant carrying cost for super grow and nature grow, लोग बड़ा सिंपल है जी, question ध्यान देना जारे हैं, question यहां पर यहां पर यह नहीं बुला, total material cost निकालो, question निकालो, ordering cost plus carrying cost, निकालो, ordering cost plus carrying cost, तो भाई साब ordering cost निकालने का फ्रमुला क्या होता है, a बटा q multiplied by o, a बट निकालने का फ्रमुला क्या होता है, q by 2 multiplied by c, simple है, तो ध्यान देने जरब, आपको, आपको, a और q आपने निकाल ली, यह q है आपका, second के लिए q है आपका, economic order quantity, this is q, तो आपके पास a भी है, q भी है, o भी है, और c भी है, सब कुछ है, तो अराम से निकाल लोगा, requirement number second, मैंन वही फरमुला यहां पर लिखा है, क्या लिखा है मैंने, मैंने लिखा है, a by q multiplied by o plus q by 2 multiplied by c, इससे आगया है मेरा total of ordering cost plus heading cost, ठीक है जी, फिर question बोलता है, for the economic order quantity, computer number of deliveries per year, यहां पर delivery से मतलब है, number of orders, यह नि कितनी बार वहार में deliver करेगा, इसको निकालने का simple formula है, a by q, भाई, टोलन नंमर ओर क्या से निकालते हैं, यह क्या है मेरा total number of orders, निकाले हो में लेका आए यहां बटा क्यूं, तो एक कितनी है मेरा here, 2000, question में covers, क्यूं कितना है 100, मैंने यहde रखना है, फिर इसमें एक इतना है, 12 ची घ्वार वहार में क्वलल łध है, यह आगे में number of order, लो जी, कोशन तो पूरा खता हो गया, ना तो इसने frequency of order पूछा और ना इसने lead time पूछा, तो लो requirement number 4 मैं बना दिता हूँ मैं पूछ रहा हूँ आपको बताओ frequency of order मैं बोल रहा हूँ आपको बताओ frequency of order, formula क्या होता है total number of days in a year, divide by total number of order तो मान लेते हैं, total number of days in a year, 360 days जब भी कोशन silent हो, total number of days के उपर तो आप उसे 360 days मान सकते हैं, note लिख देना note जरूर लिख देना, पर अगर note नहीं लिख रहे हो तो यहाँ पर लिख देना, 365 days, tension यह खत्ब समझ गया, तो मैं note नहीं लिख रहा हूँ, तो total number of days in a year 365, divide by total number of order, तो यह क्या है मेरा, total number of order तो divide by 20 कर दूँगा, super grow वाली case में और second वाले में क्या कर दूँगा, 365 divide by 16 order तो जो भी मेरा answer हागा, वो मेरे क्या होगा, frequency of order यानि how frequently मुझे order place करना होगा, तो लो जी, question number 17 आपने यहाँ पर complete हो गया है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अब आयाते हैं, अगले concept तो तरफ, अगला concept है, re-order level, इसका मतलब होता है, when to order, अब जड़ा ध्यान देना, कई बार बच्चे ना, confuse कर जाते हैं, मेरे प्यारे प्यारे बच्चे, बोलते हैं, sir, re-order level, और re-order quantity में क्या फड़ते हैं, तो ध्यान देना, क्या जोनों एक answer ही जोनों, re-order quantity कहूं, या economic order quantity कहूं, एक ही बात है, re-order quantity मतलब होता है, एक बार में कितना order करूं, यानि कि, इसका मतलब है, how, much, to order, एक बार में कितना order करूं, यह मतलब है, economic order quantity कह, अचा, re-order level का मतलब क्या है, re-order level का मतलब है, when to order, when, कब, किस समय, किस level पर order करूं, समझ गे, यहाँ पर when से मतलब है, किस level पर order करूं, example लेता हूं, बहुती बारिक example, मालो, आप छोटे बच्चे हैं, उमरे आपके 18-20 सार मेल, छोटे बच्चे हैं भी आप, आप खाना खाने के लिए बैठे है, आपकी मम्मी को मालू मैं, कि इसकी requirement है, चार रोटी, इसकी requirement है, चार रोटी, यानि कि यह चार रोटी है, खाएगा एक बार खाने के अंदर, ठीक है, आपकी मम्मी ने क्या करा, जब आपके थाली लगाई नहीं, पहली थाली, थाली ऐसी मालो चोकोर सी, उन्होंने दो रोटी रग दी, सबजी रग दी यहां पर, यहां मालो चार रग दी है, और बाकी आइटम जो आप एजिम करन चालू किया आपने, तो आपकी मम्मी क्या करेगी ना, आपको अबसर्व करते रहें, आपने थाली को, कि वो दो रोटी अभी कितनी बची है, तो मालो, आप खाना खा रहे थे, तो दो पहले आपने रोटी खाई फिर एक बची, फिर आपने उसे भी खाना चालू किया तो आधी बची, तो जैसे ही आधी रोटी आपकी प्लेट में देखेगी ना, आपकी मम्मी तुरंत आपको एक और रोटी दे देगी, तुरंत, तो ध्यान देना, किस लेवल पर नई रोटी मिली, 0.5 के लेवल पर, यानि जब आपकी थाली में सिर्फ आधी रोटी थी, तो आ आपकी मम्मी ने आपकी थाली में एक रोटी और रख दी, तो अब कितनी हो गई, डेढ़, फिर आपने खाना चालू, आप तो खाई रहते, खाते, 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 फिर पता लगा, फिर ये आधी रह गई, आप फिर खागे रोटी, जैसे आई थाली, जैसे आपकी थाली में आधी रोटी मिलेगी, आपके में फिर से एक और ओडर, एक और रोटी आपको देदेगी, मतलब क्या है, जैसे आपकी थाली में, रोटी कम होते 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 होते, आधी रोटी रह जाती है, आपकी मम्मी तुरंत आपको नया, नई रोटी दे दे देती है, एक और तो ध्यां देना यह 0.5 लेवल है रिड़र लेवल और एक रोटी जो आपको हर बार दी जा रही है वहाँ है आपकी रिड़र कॉंटिटी एक बार में कितना देना है 1 रोटी, और कब देना है 0.5 होने पर, थाली में आजी रोटी बचे रहने पर, समझे उतना में डिफरेंस, एक और एक्जामपल ले लो यार, एक और एक्जामपल ले मान लो आपके पास बाइक है, कार भी हो सकती है कुछी मान सकते हैं, मैं बाइक मान रहा हूँ मान लेते हैं, बाइक के अंदर जो पेट्रों की टंकी है, उसमें पेट्रोल हो सकता है 25 लीटर, यह मैंने माना है ठोटी बड़ी टंकी हो सकती है, कितना माना है मैंने 25 लीटर, ठीक है अब हुआ क्या आप नई नई बाइक लिए कराए आपने टंगी findings पूरे का पूरा 25 तपटडर ड्ल ड्ल होली ऑप use कर रहे हैं गारी गोमा रहे हुआ जिंद YOU सिंद्गी किना आप हुआ क्या पेट्रोल खतम होते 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 हो और यह क्या कहलाएगा आपका Reorder quantity यानि एक बार में कितना order करना है Reorder quantity किस level पर order करना है Reorder level समझ गया तो भाई Reorder level का मतलब क्या होता है It is the level of stock of raw material at which fresh order for raw material should be placed यानि कि refill करवाने के लिए पेडल पंपे चले जाओ otherwise the firm may face stock out situation क्या होता stock out production बंद हो गया माल नहीं भीकेगा Profit का नुक्सान हो जाएगा आपका तो वह कस्टमर गेट पर खड़ा है आपके पास माल ही नहीं है तो Reorder level मतलब किस level पर order नहीं प्लेस कर दें ये level हमें सब maximum level और minimum level के बीच में होता है Reorder level को निकालने के तीन formula है और मज़ी की बात है तीनोही formula से आने वाला answer अलग-अलग होता है और exam में किस formula सांसर निकालना है ये depend करता है question में दी गई information के बेस्पर आप चाहे formula 1 से निकाल लो चाहे formula 2 से निकाल लो चाहे formula 3 से निकाल लो आप किसी से भी answer निकाल लो निकाल रहते है formula number 1 formula number 1 है maximum usage into maximum lead time आईए मैं आपको तोड़ा से इसके बारे बढ़ाता हूँ क्या मतलब है usage का और क्या मतलब है lead time का देखो ये रहा usage और ये रहा lead time usage मतलब क्या होता है कितना use हो रहा है तो देखो usage को हम कितना用 हो रहा है और ये आपका normal usage मतलब गाटे है और इसे हम average भी कहते हैं इसका मतलब क्या है एक दिन में maximum इतना यूज़ करेंगे minimum इतना यूज़ करेंगे और इन average कतना यूज़ करते हैं एक्जामपल लेकर पानी की बात करूँ आपके लिए आप बताऊ चार आपका daily पानी का usage कितना है तो आप क्या बोलोगे और एक आपका average भी इसे average भी कहते हैं और इसे normal भी कहते हैं क्या मतलब होता है इसका मालों किसी question number को दिया हुआ है lead time four to six days क्या मतलब इसका इसका मतलब है अगर मैं आज order करूंगा तो मेरा माल जो मैंने order किया है मुझ तक पहुंचने में कम से कम चार दिन लगेंगे यानि minimum है चार दिन maximum लगेंगे छे दिन यानि छे से उपर डिले नहीं हो सकता है और on and average किते ना चार ट्राश्य बटा दो यानि पांच दिन तो यह मतलब है lead time का मतलब है maximum lead time normal lead time minimum lead time maximum usage normal usage and minimum usage समझ गये तो आपका पहला formula है maximum usage into maximum lead time यानि कि अगर मैं maximum usage into maximum lead time कर दूँ तो formula बन जाता है reorder level formula को याद आने की trick भी दे रहा हूं है आप यहां पहले आपको ऐसे लिख लेना पहले usage maximum average minimum lead time maximum average minimum तो maximum into maximum reorder level maximum into maximum usage into maximum lead time formula no.2 minimum stock plus average usage into average lead time इसको तो यहां पहले कैसे याद कर वाता हूं मैं तो average गुना average plus minimum stock level अगर question में इदे रखाओ तो एक formula यह है reorder level को निकालने का ठीक है फिर आते हैं formula no.3 ध्यान देना कभी कभी minimum stock को ही safety stock कहते हैं इसलिए formula no.2 में जहां पर minimum stock लिखा है वहां पर लिख दो safety stock safety stock plus average into average तो यह हो गया इन formula को याद करने का तरीका ठीक है ना formula याद कैसे होंगे formula याद ऐसे होंगे इसे को मैं क्या बूल देता हूं short में safety stock ss तीनों formula याद होगे अच्छा इनके पीछे का logic क्या ऐसा है formula के पीछे का तो ध्यान देना detail में logic तो cover किया मैंने regular वाले batch के अंदर यहां पर आपको हलका सा में एक idea देता हूं basically क्या होता है reorder level हर कोई decide करता है अपने अपने हिसाब से यह opinion based formula है तो जैसे मालों मैं अगर अपनी बात करूं तो जैसे ही मेरी firm के अंदर books का stock level तीन तो set से कम हो जाता है तुरंथ हम नए order place कर देते बट कोई और ऐसा हो सकता है जो 1500 order आने तक wait करता हो फिर नए order place करता हो यानि हर किसी का reorder level उसके उपर depend करता है उसकी opinion पर depend करता है उसके risk profile पर depend करता है उसके पास आने वाले number of orders पर depend करता है तो इसलिए reorder level के यह तीनों formula opinion based है और इसलिए इनमें आने वाला answer अलग-अलग होता है कोई formula से करें आप आपको number पूरी में लेंगे answer भले ही different क्यों ना आए आगे बढ़ते हैं अगला है minimum stock level minimum stock level का मतलब होता है वो level of stock जिससे नीचे कभी जाने नहीं देंगे जैसे reserve level जो का जो बाइक में था पांच लिटर वो क्या था मेरा minimum stock level मैंने कसम खानी थी कि मेरी पैट्रो मेरी बाइक के अंदर इससे कम पैट्रोल तो मैं कभी होने ही नहीं दूँगा जैसे कभी भी घर से बाहर घूमने जाओ अगर आप पूर विलर में जा रहे हो तो बोलते हैं ना कि पर्स में कम से कर पांच जार रुपर तो नगत रखी लो देना चरब फॉर्मुला नंबर वन फॉर्मुला नंबर two and फॉर्मुला नंबर ठी को फॉर्मुला नंबर सánt apprendre अर्वह क्या है कि मिनेल स्ट लेवल को यहम सेटी स्टा कहते हैं जो की आपको मैंने यहां पर बताया थो प्लस एवरेज इंटू अब यह निकालना है हमारे को तो शुदर ले जाओ तो वही तो करा थे निकालना है तो यह फर्मूला कैसे बना तो ध्यान देना यह तो सेम है सेम है यह तो अच्छा अब आजाओ फर्मूला नंबर वन री ओडर लेवल का क्या है फर्मूला नंबर वन मैक्सिमम इंटू मैक्सिमम तो इन्होंने री ओडर लेवल के जाएं आगे बरता हूं मैक्सिमम स्टॉक लेवल का मतलब है कि इससे ज्यादा तो कभी मैं अपने गुडाउन में रखने वाला ही नहीं हूं क्यों भाई अगर मैंने पेट्रोल की टंकी 25 से ज्यादा फुल कर ज्यादा मäटिर्यल जखने पर करीं कोफ्ट बढ़ जाती है अ ज्यादा मतिरल लखने पर करींग कौस्ट बढ़ जाती है और ज्यादा करिंग कोफ बिखाया है यूं कामी मैक्सिमम स्टॉक निकालेंगा तो यहां पर क्या करना है जोगो फर्मुला याद करने के लिए री ओर्डर लेवल प्लस री ओर्डर कॉंटिटी माइनस मिनिमम इंटू मिनिमम यह फर्मुला है आपका मैक्सिम स्टॉक लेवल को निकालनेगा तो यह जो मैंने शॉट में लिखा है आपको यहां पर इसकी मदद से आप अपने इन फर्मुलोस को अराम से याद कर सकते हैं ठीक है मैक्सिम स्टॉक लेवल सिंगल फर्मुला री ओर्डर लेवल प्लस री ओर्डर कॉंटिटी माइनस मिनिमम इंटू मिनिमम minimum into minimum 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 usage into minimum lead time आगे बढ़ता average stock level average stock क्या मतलब? on and average कितना? इसको निकाले एक simple formula तो है और वो क्या है? maximum stock level plus minimum stock level divided by 2 भाई ध्यान दो आपको यहाँ सिखा दिया मैंने maximum stock level निकालना और यह सिखा दिया आपको minimum stock level निकालना दोनों को जोड़ो, divide by 2 कर दो यह होगे आपका average stock, यह दो दो formula number 1 इसका एक और formula है और वो क्या है? formula number 2 formula number 2 है आपका minimum stock level plus q by 2 जो मैं करता हूँ na q by 2 carrying cost तो वहाँ से डिराग गया इसको q by 2 plus minimum stock level और देको साफ साफ लिखा हुआ है answer from the above formulas need not to be same जहाँ पर एक से अधिक formula है हर किसी में answer same आएगा ऐसा नहीं है, बट आपको number 2 मिलेंगे, formula कौन सा इस्तेमाल करूंगा? जिसकी information question में easily available हो, आगे बरते हैं आखरी level है danger level जैसा कि मुझे नाम से पता बढ़ा danger level, मतलब material मेरे पास इतना कम हो गया है कि मेरा production अब बंद हो सकता है उसको बोलते हैं danger level, तो danger level यानि इससे नीचे तो कभी material जाना ही नहीं चाहिए हाला कि minimum से नीचे है जैसे माल लो किसी वेक्ति ने सोचा कि यार मैं 200 रुपे खर्च कर दिये 300 रुपे, 300 में 100 रुपा और खर्च कर दिये 200 रुपे, ये 200 रुपे क्या है अब उसने बले danger level, अब खर्च मत करो तुरंथ refill करो इसको 300 रुपे समें add करो, तुरंथ refill करो इसको अगर इसको maintain नहीं किया गया तो company के अंदर production रुप सकता है तो danger stock level के निकालने का फर्मूला क्या है average usage multiplied by maximum lead time for emergency purchase घ्रादेना maximum lead time for emergency purchase अलग होगा जैसे मानलो, मैंने कोई shirt order करी online, वहाँ पे लिखाता maximum lead time 10 days यानि 10 दिन में तो आ ही जाएगी फिर मैंने बोला कि नहीं में तो तुरंच चाहिए मुझे तो कली function में जाना है मुझे तो dance करना है तुरंच चाहिए तो मैंने जब बोला तुरंच चाहिए उसने बोला तब भी maximum two days यानि emergency purchase करने पर भी दो दिन तो लग सकते हैं जी तो यह क्या है मेरे maximum lead time for emergency पर चाहिए तो कोशन के अंदर यह information आपको अल्यक्सी दी हुई होगी यह बात तो लिखिया औरड़ी सेफटिशा को क्या कहते है मिने पर पहले हो चोगी है तो चलिए यह concept आपका यहां पर हो गया जी पिनिश अब चलिए कोशन करते हैं इसके उपर कोशन नमबर कोशन नमबर 5 पर आगाते है कोशन नमबर 5 पर निकालिए कोशन नमबर 5 कोशन नमबर 5 चलिए कोशन को पढ़ते हैं जी two component a and b are used for as follows two component a and b are used as follows एक मिनट यार इसे करवाने से पहले पहले आपको आपको फॉम्मूले याद करने हो तो पहले आप ऐसे लिखेंगो usage side में रखवा फिक अंदर usage and lead time ठीक है एक होगा maximum एक होगा average और एक होगा minimum average को normal usage भी कहते हैं ठीक है याद रखना यह यहां से में मिटाईता हो अच्छा ऐसी क्या होगा maximum लेट टाइम एवरेज लेट टाइम और मिनिमम लेट टाइम ठीक है फॉम्मूला कैसे याद करूं ध्यान देने जराब maximum into maximum बन जाएगा मेरे रियोडर लेबल का फॉर्मूला पिर average into average plus add कर दूँगा minimum stock level तो यह बन जाएगा रियोडर लेबल का फॉर्मूला नंबर टो योगि minimum stock level को ही safety stock भी कहते हैं तो average into average plus safety stock बने रियोडर लेबल का फॉर्मूला नंबर टी अच्छा फिर मुझे याद करना maximum stock level का फॉर्मूला तो जान दूँ maximum stock level इसको निकलने का फॉर्मूला है re-order level plus re-order quantity minus minimum into minimum तो ऐसे मैंने आपको याद करवा दिया re-order level का फॉर्मूला आपको मैंने याद करवा दिया maximum stock level का फॉर्मूला re-order level की formula की base पर ही बनता है minimum stock level का फॉर्मूला यह आपको समझ में आगई यह बार एक बार यह भी आपको दिखाता हूं कैसे बना आपके आपके दिखाता हूं कोई confusion ना रहे है दो को formula number 2 दिख रहा है आपको formula number 2 reorder level का तो ध्यान दिर यहां मैंने क्या बोला average usage into average late time plus minimum stock level equal to reorder level अब मुझे निकालना है इसका formula simple है भाई उसको right side में ले जाओ minimum stock level बराबर है reorder level minus average usage उन्हाँ average late time यह बनके formula मुझे एक formula और निकालना है इसके बेस पर minimum stock level तो reorder level को फस्वामुला क्या है maximum into maximum तो बस इसका वेले मैं रख दिया maximum to maximum maximum usage into maximum late time minus average usage into average late time तो लो जी आपको formula को याद करने की trick मैंने आपको बता दिया formula कैसे बनाया ये भी आपको बता दिया minimum stock level का derivation कैसे formula का ये भी आपको बता दिया ठीक है कैसे याद और formula सब बात हो गई है चलिए आप करते हैं कोशन नमबर पाच कोशन नमबर पाच कोशन नमबर पाच चलिए कोशन को पढ़ते हैं क्याता है टू order quantity एक ही कितनी है तीन सो और भी कितनी है थान सो ठीक है जी री ओडर पीरिएड इसके बैगेट में लीट टाइम री ओडर पीरिएड का एक और नाम है जिसे हम क्या बोलते है लीट टाइम पर ये कितना है 4 to 6 week है A का क्या मतलब चार दिन लगेंगे minimum छे दिन लगेंगे maximum और average कितना चार पर शे डिवाइड बाइड बाइट इस तरह B का कितना लीट टाइम है टू टू फोर विक्स मिनिम लगेंगे दो अफ़ते maximum चार अफ़ते और एक तो दो पर शे डिवाइड बाइड मुझे निकालना है reorder level requirement number है मेरी ये A, reorder level निकालना है मुझे component A का and component B का, दोनों का निकालना है मुझे मेरे पास तीन formula है, पहला formula क्या है maximum into maximum, तो क्या उसके बेस पर answer आ सकता है, maximum into maximum आईए, maximum into maximum, तो भाई maximum usage कितनी है, देरका 75 पर week, तो 75 देरका मुझे पर week, 75 देरका मुझे पर week, गुना, maximum lead time, कितना है A का maximum lead time, 6 week, और B का, और week, तो logic, reorder level तो आगया, 75 गुना 600, पिस्ते गुना 6 कितना आगया, पाड़े 400 units, और 75 गुना 4, 300 units, logic, आगया मेरा reorder level, इसका मतलब क्या है, जब एका stock, यूज होते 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 होते, 4500 को touch मारेगा, तुरंत नए order place कर दूँगा, कितना अगा होगा एक बार में, वो है economic order quantity, अच्छा जे, इसके आदो जो निकाला है minimum stock level, आईए, अब निकालता हो minimum stock level, minimum stock level, minimum stock level, निकालने के भी थीन फर्मूले हैं, तो ध्यान देना जड़ा, री-order level वाला formula लग सकता है मेरा, average usage, गुना, average, lead time, बात करता हूँ, component A, component B, भाई, री-order level, क्या मुझे question में दिया है, answer is no, but requirement number 1 में निकाला है मैंने, कितना था, साड़े 400, और 300, यह था न, री-order level, अच्छा, अब निकालना है, average usage, कितना average usage, question में दे रखा है, 50 per week, तो 50, 50, बताओ भी, average lead time, कितना है यह का average lead time, तो 4 है minimum, और 6 है maximum, तो कितना होगा average, 4 plus 6, divide by 2, 4 plus 6, divide by 2, यानि कि 5, और B में कितना होगा, 2 plus 4, divide by 2, तो यह आगया 200 units, और यह आगया मेरा 1500 units, तो यह क्या है मेरा minimum stock level, इस से कम कभी भी units में stock में होने ही नहीं दूँगा, अच्छा, यह आगया मेरा minimum stock level, इसके बाद हुझे निकालना है maximum stock level, अब निकालता हूँ मैं maximum stock level, इसको निकलना है चिर्फ एक ही formula है, और वो क्या है, reorder level plus reorder quantity minus minimum into minimum, minimum into minimum, और यहा हूँ माहू, और यहा हूँ माहू, reorder level, अब निकालता हूँ कितना था, साले 400 और 300, reorder quantity, मुझे कोशन में दे रखी है 300 और 500, minus minimum usage किता दे रखा है मुझे 25, कितना है minimum lead time, a का है 4 weeks, और b का है 2 weeks, 25 गुना 100, 400, 200, साड़े 600, साड़े 700, चाक लेने calculation एक बार, यह आगे मेरा maximum stock level, इससे ज्यादा stock level में होने नहीं, अगले पर आए, अगला बोलता निकालो average stock level, average stock level, इसको निकालने के दो फॉर्मूले थे, पहला फॉर्मूला क्या था, minimum stock level, plus maximum stock level, divided by 2, requirement number B में हमने क्या निकाला है, maximum stock level, तो यह information हमारे पास है, और B में क्या निकाला हमने, minimum stock level, यानि हमने minimum and maximum दोनों निकाले हैं, आओ average निकाल दें फिर, बात करते हैं, एक ही बात करते हैं, बात करते हैं, तो 200 प्ला 6500, divided by 2, सहीएना 200 प्ला 6600, और 200, फिर अगला है आपका B, B में है 1.500 और 1.700 1.500 प्लस 1.700 डिवाइड बाइट बाइट यह आगे मेरा 1.400 और यह आगे मेरा 422 लो जी कोशन हो गया आप यहाँ पर complete कोशन नमबर पाँच आपका हो गया ज़रा साई तो यह stock levels वाले जो कोशन है ना exam में जब भी आएंगे आपके पास आपको formula याद होना चाहिए और बस question को देखते जाओ और formula को चिपकाते जाओ बहला formula को लिखो question को देखते जाओ और करते जाओ आओ भी एक और question करें इसके उपर question number 20 करते हैं question number 20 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 चलो question number 20 को पढ़ते हैं from the details given below calculate reorder level, maximum level, minimum level and danger level तो इसमें पने को डेंजल लोग निकालना भी सीखेंगे person यह मतलब tangible purchase requirement of raw material, पर फिर गीवाने मुझे annual cost of storage per unit यानि यह मैरा C carrying cost per unit per annum annual मतलब per annum और per unit मतलब per annum यानि carrying cost per unit per annum पाँच रुपए फिर तरह रखा मेंगे लीट ताम average कितना? 10 दिन लगता है maximum कितना लगेगा? 15 दिन और minimum 5 दिन लगेंगे फिर यह रखा है for emergency purchase इसे अंडरलाइन कर लो for emergency purchase यह रखा specifically for danger level calculation emergency purchase वाला lead time शिर्फ और शिर्फ danger level को निकालने के लिए ही use होगा फिर रखा है आपको rate of consumption average 15 units and maximum 20 units per day अच्छे एक बात बताओ question में आपको usage दे रखा है average and maximum तो क्या minimum निकाल सकते हैं आप? ज्यां देना चराब भाई कैसे निकलती है average usage तो हम बोलते है average usage बराबर हम क्या बोलेंगे maximum usage है ना plus minimum usage divide by 2 एसे निकालते हैं हम हमें question के रखा average usage कितना है 15 units maximum कितना है 20 units तो क्या मैं minimum usage निकाल सकता हम आज़ें आंसर इस पंदरा गुना दो माइनस पीज आगया दस लोजी तो अब मुझे पता पढ़ गया minimum usage है 10 पढ़े यानि एक दिन में 10 unit consume हो नहीं हो नहीं है हद से हद 20 हो जाएंगी और on an average 15 होती है एक्जामपल के लिए आगर आप बोलें तो बहुत दिन के अंदर minimum मैं मुझे निखालना है सबसे पहले रिकालमेंट है रियॉडर डेबल आज़े निकालते हैं reorder level पहला है कि निकालो reorder level वो यह तीन फर्मूले है पहला फर्मूला है maximum usage into maximum lead time तो देखो क्या इसकी दोनों information question में given है क्या question के अंदर maximum usage दिया है हाँ दिया है कितना 20 units per day और lead time कितना है maximum lead time maximum है आपका 15 days कितना हो गया यह 300 units बस एक बात ध्यान रखना आप अगर usage per day है तो lead time day में होगा अगर usage per week है तो lead time भी per week होगा usage monthly है तो lead time monthly होगा usage yearly है तो lead time भी yearly होगा कहने का मतलब दोनों same हैंगे यह था reorder level requirement number one requirement number two है मेरा मुझे निकालना है maximum stock level और maximum stock level को निकालना है तो एक formula है और वो क्या है reorder level plus reorder quantity इसी का हम economic order quantity भी कहते हैं minus minimum usage into minimum lead time reorder level अभी निकाला 300 जिनिट्स reorder level कहा से आया सार यहां से आया भाई reorder quantity economic order quantity कोशन में गिवन है answer is no बट इसी हम निकाल सकते हैं economic order quantity क्या होगा two multiplied by angle of coolness तुम दोनों को दोनों आजाओ open challenge है काट दूँगा घर में घुज़कर तो two multiplied by a कितना था मेरा a था मेरा 5000 ओ कितना है मेरा 20 रुपया और सी कितना है मेरा 5 रुपया तो बट दो गुणा 5000 गुणा 20 बटा 5 यह आगया मेरा 200 units what is this this is economic order quantity या इसी कह सकते हैं reorder quantity यह की बात है एक बार में कितना order करना है कितना आगया यह 200 units तो यहां पर लिख दूँ 200 units minus minimum usage into minimum lead time minimum usage कोर्शन में दी हुई तो नहीं है बटा में निकाली थी कितना है थी 10 units तो यहीं मेरी 10 units और minimum lead time गिवान है कोर्शन के अंदर minimum 5 days solve कर लो 10 गुणा 50 तो या आगया 4500 29 बट दूशन 500 minus 50 4500 लो जी requirement number 2 maximum stock level मैंने निकाल लिया है ठीक है जी मामला आगे बढ़ते है requirement number 3 requirement number 3 है मेरी मुझे बूला गया है निकालो minimum level यानि मुझे निकालना है minimum stock level इसको निकालने के 3 फ़र्बूल है पहला फ़र्बूला है reorder level minus average into average यानि average usage into average lead time reorder level कितना है मेरा? question में निकाला था हमने requirement number 1 कितना था? 300 units फिर minus करना है मुझे मुझे minus करना है average usage तो क्या मुझे question के अंदर average usage given है answer is yes 15 units per day और lead time कितना है? average lead time है 10 days कितना आगी आगी? 1.500, 300 में से करेंगे minus या आगा 1.500 units लो जी, requirement number 3 भी आपकी यहां पर निकल गई very very simple costing आसान है provided आपको formula याद हो concept career हो, practice की हुई हो बस, आसान है costing, scoring है बहुत ज्यादा अगला है आपका चौथा danger level चौथा है आपका danger level danger level मतलब एक ऐसा level जिससे नीची अगर चला गया material तो पर्चेस में जो दोदो के मारेंगे लिटा, लिटा के लेंगे साल लेंगे class danger level मतलब घंटी बज्जानी चाहिए order place को नहीं करा क्या करते हो पूर दिन बैठ कर समझे, पिटाई danger level को निकाल लेगा, सिर्फ एक फर्मुला और वो फर्मुला है आपका, average usage multiplied by maximum lead time बढ़ ध्यान देना, maximum lead time for emergency purchase यहनी special वाला lead time emergency purchase कितनी average usage पोर्शन में गिवन है, 15 units पर्ड़ और क्या है आपका lead time for emergency, 4 days तो यह कतना हो गया, 60 days यानि कि अगर units consume होते होते, 60 units के नीचे 60 units पर टॉस कर गई तो भाई पिटाई हो जाएगी, फटा फटा फटने order place को रो, वरना गाड़ी बंद हो जाएगी, भरवाओ, पेट्रोल भरवाओ, समझ गया तो यह था कोशन नमबर 20, चलिए, कोशन नमबर 18 पर आते हैं, यह कोशन तो हो गया, कोशन नमबर 18, कोशन नमबर 18, यह कमपनी यूसेज 3 raw material A, B, C, और यह particular product for which the following data apply, एक finished goods को बनाने में, तीन तरीके के raw material लगते हैं, A, B, and C, आपके मनमारगों से राजा कैसे possible हैं, अरे भाई, जब चाय बनाते हो दूद लगता है, क्या है दूद, raw material, चैपत्ती लगती है क्या, हाँ, क्या है, raw material, चीनी, क्या है, raw material, इलाइची, क्या है, raw material, अधरक, क्या है, raw material, यानि ऐसा हो सकता है, कि एक finished goods को बनाने के अंदर, बहुत सारे raw material लगते हो, यहाँ पर भी है, A, B, C, तीन पर आगर raw material लगते हैं, फिर यह बनाए usage, पर unit of product, यानि एक unit बनाने में, A के लगते हैं, 10 kg, B के लगते हैं, 4 kg, और C के लगते हैं, 6 kg, तब बनता है, one unit of product, ज्यान देना, product, यानि, finished goods, reorder quantity, लो जी, बड़े खुछ न सीवो, एक बार में कितना order करना है, कोशन ने, आपको खुछ से दे दिया, A का 10,000 order करना है, B का 5,000 order करना है, और C का 10,000 order करना है, फिर दे दिया, price per kg, price दे दिया, delivery period in week, lead time किसमे है, weekly है, usage भी क्या होगा, weekly ही होगा, maximum, minimum, average तीनों दे रखे हैं आपको, reorder level, लो जी, आपको reorder level भी दे रखा है, A का और B का, C का नहीं दिया, ठीक है, minimum level दे रखा है, आपको सिर्फ C का, A और B का नहीं दिया, ठीक है, फिर गिवन है, weekly production varies, from 175, to 225 units, averaging 200 units of said, ध्यान देना, क्या लिखावा है यहापर, product, जानिकि, finished goods का दे रखा है, आपको, usage, हमें, finished goods का, production दे रखा है, और हमें क्या चाहिए, raw material का, usage, भई, इतना बनाने में कितना लगेगा, क्या करूँगा मैं, इसको कर दूँगा, multiply with, क्या, usage per unit, यह information, जो कोर्शन में दे रखी है, यह क्या है, weekly production varies from 175, है मेरा minimum, 225 है मेरा maximum, और average है 200, of said product, यहां पर, of said raw material नहीं लिखा है, यहां पर लिखा है product, product बोले तो, finished goods, और हमें क्या चाहिए, usage किसका, raw material का, तो finished goods को, raw material के usage में convert करने के लिए, multiply करना पड़ेगा, with usage per unit of product, जो column number 2 में दिया हुआ है, ठीक है, चलिए, अब करते हैं, solve, requirement number 1 है, minimum stock level को निकालो, आओ जड़ा, question number 18 का requirement number 1, क्या बुला, minimum stock level of A, मुझे क्या निकालने के लिए, minimum stock level of A, यानि मुझे सिर्फ और सिर्फ raw material A का निकालना है, जब minimum stock level को निकालने के तीन formula थे, एक formula तो क्या है, formula 1, formula 1 क्या है, reorder level, minus average usage into average, this is formula number 1, आइए चेक करो, क्या इसके बेस पर, हमें information question में दी हुई है, क्या हमें A का reorder level दिया है, जी दिया है, 8000 kg, यह हमें दिया हुआ है, minus, क्या हमें A का average usage दे रखा है, तो ध्यान दो, कितना production average, 200 unit, तो कैसे लिए लगा average usage, 200 unit गुना, A में लगता है, 10 kg per unit, यह क्या आगा मेरा average usage, 200 का है average production, तो 200 गुना 10, 10 कहां से आया, usage per unit of product, multiplied by average lead time, तो मुझे average lead time दे रखा है, 2 weeks, solve कर लेना, आपकी value आजाएगी, इसका मतलब है, minimum stock level of A, formula number 1 से निकल सकता है, आपको ध्यान दो, चरो उसके निकाल लेता हूं, एक बार, कितना आई है, 200 गुना 10, गुना 2, minus 8000, कितना आगया मेरा, यह आगया मेरा 4000 kg, अच्छा इसका एक और formula, formula number 2, formula number 2, क्या है, maximum usage, गुना maximum lead time, minus average usage, गुना average lead time, ठीक है ना, क्या मुझे कोर्शन में, maximum usage निकालने की information दे रखी है, production कितना है maximum, 225, तो भाई, 225 unit maximum बनाते हैं, एक को बनाने में लगता है, 10 kg, यह क्या आगया मेरा, maximum usage, multiplied by lead time कितना है मेरा maximum, question में given है, yes, 3 week, minus, average usage, वो तो अभी निकार था, मैने, कि 200 मेरा on-air average है, एक को बनाने में टनकेजी लगता है, multiply by average time है, निकालो ज़राशे कितना रही है, 200-10, 225, यह आगया मेरा 2750, तो देखो, इस वाले कोश्टर के अंदर आपको यह बात clear हो जानी चाहिए, कि stock levels को निकालने के multiple formula है, हमें वो formula लगाना है, जिससे हमारा answer आजाए, exam में अगर आपने formula 1 लगाया, तो आपका answer आएगा 4000, नंबर पूरे मिलेंगे, अगर आपने formula 2 लगाया, answer आएगा 2250, नंबर पूरे मिलेंगे, यानि नंबर नहीं कटेंगे आपके, यह था मेरा requirement number 1, minimum stock level of A, minimum stock level of A, requirement number 1, समझ गए बाद, यह question में नहीं क्यों कर आए आपको, यह बताने के लिए, कि एक stock level को निकालने के, multiple formula है, किसी भी formula से answer को निकालो, answer भले ही different हो, number आपको पूरे के पूरे मिलेंगे, आपके number नहीं कटेंगे, अब अगला मुझे निकालना है, maximum stock level of B, ध्यान देना, मुझे किसका निकालना है, सिर्फ B का निकालना है, इसको निकालने का सिर्फ A की formula है, reorder level, plus reorder quantity, minus minimum usage, गुना minimum lead time, इसमें confusion की बात ही नहीं, क्योंकि simple A की formula है, क्या मुझे B का reorder level दे रखा है, answer is yes, 4750, क्या मुझे reorder quantity दे रखी है, answer is yes, 5000 kg, minus, क्या मुझे minimum usage निकालना की information दे रखी है, तो minimum production है, 175 unit, और एक को बनने में, B के लगते हैं, 4 kg, तो यह हो गया मेरा minimum usage, multiplied by, minimum lead time है, मेरा B का, 3 weeks, इसको solve कर लेंगे, तो answer आ जाएगा, 7650, this is my maximum stock level of B, ठीक जी, चलिए, requirement number 3, requirement number 3 है, मुझे निकालना है, reorder level of C, reorder level को निकालना के 3 formula है, चलो, पहला formula देखता हूँ, पहला formula है, maximum usage, into, maximum lead time, तो क्या मुझे, मुझे C का maximum usage निकाल सकता हूँ, yes, 225 बनेगी maximum, और एक को बनाने में लगता है, 6 kg, C का material, multiplied by, C का maximum lead time है, 4 week, तो 225 गुना 6 गुना 4, यह आगया मेरा 5400 kg, reorder level of C, निकालने का, आपका एक formula number 2 भी है, जहांपे क्या आएगा, minimum stock level of C, plus average into average, यह आप खुट्राई करना, exam के अंदर, किसी भी एक formula से answer को निकालना है, answer आते ही बात करता है, आपको सभी formula से answer निकालकर दिखाने की जरूरत, नहीं है, मैंने अपने return answer के अंदर, आपको formula number 2 से भी इसको निकालकर, दिखाया है, वहां से आप answer को, देख सकते हूँ, अब आजाओ, आखरी है average stock level of A, average stock level of A, formula क्या है, दो formula है, एक formula number 2 क्या है, formula number 2, minimum stock level of A, plus, reorder quantity divided by 2, आजा क्या minimum stock level of A, हमने निकाला है क्या, येस, इस question के requirement number 1 देखो, हमने minimum stock level of A, निकाला है, कितना है, 4000 kg, plus, economic order quantity A की गीवन है मुझे, answer is, येस, कितनी गीवन है, 10,000 kg, divide by 2, तो ये आगया में 9,000 kg, लो जी, average stock level of A, आप formula 1 से भी निकाल सकते हूं, एक बाद ट्राई करना, answer मैंने आपको, अल्ड़ेडी, आपकी practice book में दे रखा है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, आज़ो भई, अगला concept, material turnover ratio, या, inventory turnover ratio for raw material, क्या अगला होता है इसका, turnover ratio का, क्यो निकालते हैं इसको हम, turnover ratio को, turnover मायने तो सेल होता है सर, क्या संबन्ध है, turnover का material से, turnover का मतना होता है, कितनी बार घुमाया, कुछ गेनत में समझा ना, मेरे पहरे दोस्तों, कितनी बार घुमाएं से मेरा मतलब है कि अगर मैंने धंदे में एक लाख रुपए लगाए है उस एक लाख से पहले मैंने माल खरीदा होगा फिर बेचा होगा फिर पैसे आए फिर माल खरीदा फिर बेचा फिर पैसे आए सेल करने पाड़े ना पैसे फिर पैसे आए फिर माल बेचा फिर खरीदा फिर माल खरीदा फिर बेचा फिर पैसे आए फिर माल खरीदा फिर बेचा फिर पैसे आए तो कुल मिलाकर मैं एक लाख रुप के तो घुमारों मार वार और अगर ऐसा हो और अगर ऐसा हो कि पूरे साले मैंने बीस लाख रुपे की सेल कर दी पैसे किता तर्नोवर टर्नोवर सेल वला नहीं टर्नोवर ऊपर गुमते जाओ गुमते जाओ तो मैंने 20 वाल एक गुमा दिया अच्छा मैं आपके सामने दो एक्जांपल रखता हूं बताना कौन सा वाला बैटर है मालो आपके सामने दो कंपनी आए और एक अपनी है भी इना इसने सेल करी डिवाइड़ काथा हूं कैपिटल दोनों का इसने सेल करी 20 रुपए की और लगा रहें सिर्फ एक लाख रुपए यानि इसने पैसों को साल में 20 बार गुमाया है आप बात करते हैं बी इसने सेल करी 30 रुपए की और कैपल लगा रहें की एक लाख रुपए इसने उस एक लाख रुपए को साल में 30 बार गुमाया है बताओ कौन सी कंपनी पैसे का सही इस्तमाल कर रही है या कहले जिए बेस्ट या आप्टिमम इस्तमाल कर रही है आप बोलेंगे कंपनी भी क्योंकि इसने ज्यादा बार घुमाया है तो ज्यादा प्रॉफित कमाया होगा येस और नो येस एक कमपणी और लेते हैं C उसने एक लाख रूपए की सेल करी और एक लाख रूपए कैपिटल है क्या लगणा आपको धंदा वाई बेकार बिचार के पास एक लाख रूपर थे उसने एक लाख का माल भीचा ना प्रॉफिट ना लोस माल यह ने विखल युजा उसका उससे एक साल लग गया गड़ा वाल बेशने के अंदर मतलब धंदे में इस्पीड नहीं है इस पीड नहीं है समझ गया है इस पीड नहीं है इसके अंदर समझ गया है ना तो भाई यही बात तो ऐसे ही निकालते हैं material turnover ratio formula क्या है formula है raw material consumed during a year पूरे साल में कितना raw material consumed consumed हुआ divided by average stock अभी इसका implication सम्झाओंगा मैं आपको देखो एक example लेता हूँ सुरे example बाद में लोगा पर समझो पहले क्या है पूरे साल में कितना consume हुआ जैनि opening stock plus purchase minus closing stock यह क्या होता है आपका material था प्लस आपने जो खरीदा माइनस साल के आखरी में जो आपके पास बचा है इसकी calculation को बोलते है material consumed क्या बोलते है material consumed अच्छा divided by average stock of raw material अड़े बोलना average stock of raw material एह राजैने का formula क्या है वह simple openingzlich peras closing divide by two opening फ्लस की ऐख़च़ो दिवाइब वाइट वाइटा इवाइघु निकाल लेने के बाद यानि material turnover ratio निकाल लेने के बाद हमें इसका meaning निकालना है उसके meaning को निकालने के लिए हम निकालते हैं raw material holding period क्या बोलते हैं इसको raw material holding period क्या मतलब है material खरीदने के बाद इस्तमाल होने से पहले कितने समय तक हमारे गुदाम में पढ़ा रहा इसे बोलते हैं raw material holding period raw material हमारे गुदाम में आने के बाद इस्तमाल होने से पहले कितने समय तक गुदाम में पढ़ा रहा अच्छा ये time कम होना चाहिए कि ज्यादा कम होना चाहिए इसको निकालना है तो 365 days अगर month में निकालना है तो 12 days week में निकालना हो तो 52 weeks divided by material turnover ratio याने कि जो हमने MTR यहां निकाला उसका इस्तमाल यहां किया समझें अब इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है अरे बता रहो बही रो material holding period का मतलब क्या है मानलो मेरे पास दो फर्म है A और B इसका ये मानलो two days और इसका ये मानलो twenty days पहली बात तो इसका मतलब क्या two days का अगर फर्म A का raw material holding period two days है तो इसका मतलब है कि material खरीदने के बाद इस्तवाल होने के पहले on an average package दो दिन गुदाम में पढ़ा रहता है और बी में बीस दिन पढ़ा रहता है यह में दो दिन पढ़ा रहता है बीमें 20 दिन पढ़ा रहता है बताओ कौन सी फर्म अपने material का सही इस्वाल कर रही है वह है आपकी कम है इसका holding period तो कम होगे इसकी carrying cost तो इसकारी का नुकसान कम होगा यानि कि मैं कह सकता हूं कि firm A का raw material fast moving है क्या समझें तो यह implication होता है raw material holding period का यानि कि जो हम निकालते है material turnover ratio उसका निकालने के लिए हमें निकालना पड़ता है raw material holding period क्या समझें अच्छा किसी भी company का अगर raw material holding period ज्यादा होगा वहारे अच्छा है कि बुरा हमारे लिए बुरा है unfavorable क्यों क्यारिंग को ज्यादा होगी इससे हम बोलते है slow moving material इस तवाली नहीं साला movie नहीं कर रहा है एक अपते पहले लिए आथा वहीं पढ़ाया असला मुवी नहीं कर रहा मुव कहां से करता है भाई मुव करता है गुदाम से factory में अच्छा अगर raw material holding period लो है हमारे लिए अच्छा है क्यों carrying cost कम होगी इसको बोलते है fast moving अगर हमने आज आटा खरीदा कल रोटी बना के खा गए ज्यादा अच्छा है लेकिन अगर हमने आज आटा खरीदा और उस आज खरीदे गई आटे के रोटी हम दो हफते बाद खा रहे हैं इसका ना चीटिया लगने का आटे के नमी पकड़ लेने का आटे के खराब हो जाने का आटे के पुराना हो जाने का इसके तो यह था आपका कॉंसेप्ट चलिए अब इसके आब आगे बढ़ते हैं कोशन नमबर 11 कोशन नमबर 11 प्याओ निकाल लो भई कोशन नमबर 11 अगर ठक गए हो थोड़ा मुस्कुरालो नकली मुस्कुरालो असली हसी आही जाएगे कोशन नमबर 11 प्रॉंदी फॉलोइंग डेटा पॉर्टी फॉर्स्ट दिसम्बर तू थू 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 आइटम पूट फॉर्वर्ड यूर कमेंट्स निकालो निकालो और उसके ओपर अपने कमेंट लिखो बताओ अच्छाय की पुरा है हमेरे कोशन में गिवन है ओपिनिंग स्टॉक पर्चेश क्लोजिंग स्टॉक यह रा मेरा मटीरियल ए और यह रा मेरा मटीरियल बी ओपिनिंग स्टॉक मुझे गिवन है कितना दस हजार इसमें गिवन है नो हजार प्लस कर दूँ पर्चेश कितना है पर्चेश बावन हज 27,000 माइनस कर दूं क्लोजिंग स्टॉक कितना है 6,000 कितना है 11,000 यह आगया मेरा material consumed यह पूरे साल में कितना material consumed हुआ कितना होगा 10 प्लस माइस और माइस 56,000 25,000 25,000 ठीक है मुझे क्या निकाला है MTR मुझे क्या चीए उसके लिए average stock भी चाहिए average stock formula क्या है opening plus closing divided by 2 10,000 plus 6,000 divided by 2 कितना आगया 8,000 simple है न opening plus closing divided by 2 9,000 plus 11,000 divided by 2 कितना आगया 10,000 अब मुझे निकाला material turnover ratio इसे मैं अगर A क्या दूँ और इसे मैं क्या दूँ भी तो यह होगा A बटा B कितना आगया 56 बटा 8 7 टाइम्स और ये 2.5 टाइम्स कोशन निमुझे क्या बोला था निकाल दो material turnover ratio inventory turnover ratio निकाल कर पटक दिया मैंने कोई दिक्कात तो यह कोई दिक्कत नहीं हुई कोशन मुझे क्या बोलास के बाद बोलास मैं कमेंट मी लिखू अरे कमेंट अगर लिखने हैं तो मुझे निकालना पड़ेगा raw material holding period यह निकालना पड़ेगा मेरे लिखू इस वो निकालने का फर्मूला है 365 days divide by material turnover ratio तो 365 बटा 7 कितना आगया यह 52.14 days इसका मतलब है material यह 52 दिन तक पड़ा रहता है तो अब इस्तमाल तो 52 दिन तक सोचो आज खरिदा material 52 दिन के बाद इस्तमाल होगा कितनी खराब पोजिशन है अब बात करते हैं B की 365 divide by 2.5 365 डिवाइड बाइड 2.5 यह आगया मेरा 146 days और अब बापरे material भी तो और आगया भाई आज खरीदूँगा और 146 दिन के बाद इस्तमाल करूँगा कुल मिलाकर company की हालत तो खराब ही है पिर भी अगर दोनों को आपस में compare करूँ तो मैं बोल सकता हूँ A is better हाला कि अच्छा तो नहीं है बस ठीक है in comparison to be ठीक है यार यह 146 days और यहां पर बावन दिन क्या फरक है बूरे दोनों हैं दोनों में कोन अच्छा है माल लोग आपके सामने दो लड़कें आ गई दोनों अच्छी है दोनों में ज्यादा अच्छी कौन जी है सुचना पड़ेगा आपके सामने दो लड़कें आ गए बहुत अच्छे हैं भई अच्छा नीचर स्मार्ट सेंसिबल सेंसिटिव इमोशनल लेकिंग दोनों अच्छा कौन था बताना पड़ेगा आपको अच्छा तो कमेंट कर रहा हूं मैं कमेंट कर रहा हूं कि मटीरियल ए इज पास्ट मूविंग एस कंपेड तो मटीरियल भी सहीएज़ सिंपल था इसके बाद आजाईए अगला कॉंसेप्ट वालुएशन ओव मटीरियल कोस्ट वालुएशनल और मैटीरियल कोस्ट बोले र בחeto नोट कर रो मिटे नोट तो खरण यहां है रूट वालुएशन ओ मैटीरियल कॉंसेप्artet अभी शिखा था मन्या आपको purchase cost, ordering cost और carrying cost. Purchase cost को और clarify करेगा ये concept. जब एक इनसान या कोई company, कोई भी material खरीदिती है, तो बहुत सारे खर्चे होते हैं. तो उन खर्चों को जुड़ा रहने दें, या ना जोड़ें, क्या करें? उसके बारे में ये concept कहता है. मान लो, पहला आइटम है trade discount. हमने 100 रुपए का आइटम खरीदा, cost दी 100 रुपए. discount मिल गया 5 रुपए. trade discount. हमें देने पढ़े 53 रुपए. 100 रुपए का आइटम था, trade discount मिल गया 5 रुपए. हमें देने पढ़े 95 रुपए. तो सवाल ही है, हमारी cost कितनी? 100 रुपए 95? तो जवाब है 95. Because trade discount का benefit हम आगे pass on करते हैं अपने customer का. Simple सी बात ही है. मैंने कितने पे किये? 95 रुपए किये. तो 95 is my cost. यानि कि परतिया इस cost निकालते वक्त, अगर कोशन में trade discount दिया हुआ है, तो उसे deduct करेंगे. हम ये नहीं बोलेंगे कि 100 रुपए है मेरी cost. हम बोलेंगे 95 रुपए है मेरी cost. अगला सवाल. अगला सवाल. 100 रुपए cost थी. बट मैंने bulk में order किया. discount मिल गया 8 रुपए. मुझे pay करने पड़े 92 रुपए. बताओ मेरी cost कितनी? अगर कोई discount मिल गया है due to bulk buying तो उसे purchase price में से माइनस रहने दें. This is called quantity discount. समझ गया? अब आती है खास बात. आओ, मेरे प्यारों. आओ, 100 रुपए का मैंने माल खरीदा था. मैं गया दुकान पर. मैंने बोला मेरे को माल दे दो. उसने का 100 रुपए का ले लो. फिर मैंने मुझा payment, उसने बोला एक अप्ते में कर सकते हैं payment. मैंने अपनी जेब से हजारों के note की गड़ी निकाली. मैंने भड़ा भड़ा note की note. आलागाला currency की note. मैंने चेक निकाल दिया, note की अपनी निकाल दिया, मैंने भड़ा अभी चेक काटूँगा. बता, डिस्काउंट देगा. वो नहीं माना. मैंने का ये ले लेट्टव लेकाई हूँ, अभी नेट बेंकिंग करके payment राशा कर दूँगा. बता, किता है डिस्काउंट देगा, उसको लालच आ गया, वैसे वो डिस्काउंट देता नहीं है, वैसे वो एक हफ़ते के credit पर माल बेचता है, बट क्योंकि मैंने तुरंथ payment करने का वादा किया, उसके मन मिलालच आ गया, उसने बोला, अगर तुरंथ payment कर रहे हो, मैं ठीक है, यानि कि मुझे पे करने 98 रुपए, मैंने पे कर रहे हैं, अब बताओ, मेरी कोश्ट इतनी 100 रुपए या 98 रुपए, तो जवाब है 100 रुपए, हैं, सर हर जेके तो आप बोले दें, 90 रुपए, यहां पर 100 रुपए ऐसा क्यों सर, because cash discount को हम financial benefit मानते हैं, और इस benefit क reason है, हमारा financially rich होना, हमारी firm के पास पैसा है, तब ही तो वो discount मिला, सब को थोड़ी मिलका है, तो इसलिए, इसी logic के base पर cash discount को purchase price में से माइनस नहीं करते हैं, यानि मैं मानूँगा, कि मैंने 100 रुपए की cost खर्च की, हाला कि payment मुझे 98 रुपए ही करनी होगी, लेकिन जब मैं निकालूँगा, purchase cost of raw material, तो मैं 100 रुपए मालूँगा, तो यह मेरा cash discount, आगे बढ़ते हैं, इसको याद रखना, cash discount को यह माइनस नहीं होता है, बाकि trade discount हो, quantity discount हो, माइनस हो जाते हैं, आगे बढ़ता हूँ, road tax pay किया, toll tax pay किया, octoy pay किया, कोई भी entry tax pay किया, यह मेरी cost का पा भई मैंने 100 रुपए दिया, रास्ते मिया तक मैंने 8 रुपए का toll tax दिया, तो मैं मानूगा, मेरे 108 रुपए खर्चा किया, yes, 108 रुपए is my cost, अब बात करते हैं, GST की, अब बात करते हैं, अगला item GST, मैंने 100 रुपए का, उस पर GST लगा मालू, 18% है, नहीं, 18 रुपए, मैंने पे करें 118 रुपए, बताओ, मेरी cost कितनी 100 रुपए या 118 रुपए, तो जवाब ये है, कि अधर इस 18 रुपए का benefit, मुझे GST payment करते वक्त मिल सकता है, तब तो मेरी cost रहेगी 100 रुपए, अधरवाइज मेरी cost रहेगी 118 रुपए, क्या मतलब, समझाता हूँ, देखो, मान लो, यह राँ purchase, और यह राँ sale, मैंने खर्दक आटम 100 रुपए का, GST पे कि 80 रुपए का, और मैंने supplier को पे कि 80 रुपए, अल्राइट, मैं कुछ लेकर आया, अब मैं उसको बेच रहा हूँ, मान लो 300 रुपए, यानि 300 रुपए का मैंने sale किया, और 300 रुपे अब ज़रा ध्यांद देना, जो GST मैंने customer से extra लिया है, 54 रुपए, जो GST मैंने customer से extra लिया है, 54 रुपए, इसको मुझे government को पे करना है, इसे बोलते हैं, goods, goods की tax liability, goods and services tax, GST, तो मुझे 54 रुपए, पे करना है, गवर्मेंट को, बट मैंने क्या मैं कहा बना हूँ, गवर्म पे नहीं करूँगा आपको, क्यों, 18 तो लेड़ी पे कर चुका हूँ, भाई, जब मैंने माल खरीदा था, तो मैं धर्म तब भी पे गे था, मैंने, तो गर्मने क्या बला, कोई बात नहीं, ये 18 रुपए, यहां माइनस कर लो, और हमें तुम पे कर दो, चो बन माइनस 18, यानि 16 रुपए, इसका मतलब क्या हुआ, कि GST paid का मुझे यहां क्या बिल गया benefit, तो अगर GST paid जो हमने किया है, उसका benefit हमें future में मिलेगा, हमें उसका credit future में मिलेगा, तो हम उसे cost नहीं मानेंगे, इसको GST को हम cost नहीं मानेंगे, लेकिन अगर हमें पता लगे, कि हमें GST का cost मान लेंगे, क्या समझे, इसका मतलब यह है, कि जब मैंने माल खरीदा, 100 रुपे प्लस 18, पेमिंट की 100 राकी, अगर यह GST जो मैंने पे किया है, इसका मुझे future में credit मिलेगा, तो यह मेरी cost नहीं बनेगी, मेरी cost रहेगी 100 रुपे, यह रहेगी मेरी cost 100 रुपे, लेकिन अगर मुझे अगर credit future में नहीं मिलेगा, तो मेरी cost पानूगा में 118 रुपे, कौनची cost, परचेज cost, ठीक है, और question आपको खुलके बताएगा, कि आपको उसका input tax credit मिलेगा, कि नहीं मिलेगा, ठीक है, अगर मिलेगा, तो GST cost का part नहीं बनेगा, अगर credit नहीं मिलेगा, तो GST cost का part बन जाएगा, सवाल यह है, question ने अगर हमें बताया नहीं तो, question ने, अगर हमें बताया नहीं तो, तो हम माल लेंगे की credit मिलेगा, ठीक है जी, आगे बढ़ते, अगला है, damage, detention, charges, fine penalty, जिस ट्रक में माल आ रहा था, ट्रक का driver, छालांगा मारते वे आ रहा था, आपने गाना सुनाओगा, ओ, कौन सा गाना था वो, गड़ी जाती है, चलांगा मारती, मैंनों याद आए, मेरे यारती, उसमें basically क्या बोल रहा है, वो अपने dream sequel करने चल गया है, वो अपनी बंदी को याद कर रहा है, तो ऐसे में क्या हो गया है, उसने अपनी बंदी को याद करते करते, गाड़ी सलांगे मार मार के जा रही है, गले गए, रेड राइट जब कर दी, उसमें ने हाथ दिखा दिया, गाड़ी दो क्लिए, ट्रक लगा साइड में, और पैनल्टी लगई दो हजार रुपे की, चलान कड़ गया जी, सस्रीय काल, चलान कड़ गया, दो हजार रुपे जो हमने ऐसे पैनल्टी, ऐसे फाइन, ऐसे डेमरे चार्ज, ऐसे डेटेंशन चार्ज पे किये हैं, क्या वो पैनल्टी भी कॉस्ट माने जाएगी, आंसर इस नो, पैनल्टी को हम कॉस्ट नहीं मानेंगे, विकॉस पैनल्टी हमारी खुद की गलती की वज़य से लगी है, और इसे हम कॉस्ट नहीं मान सकते, यह हमारा लॉस है, कॉस्ट में और लॉस में फ़रक होता है, कॉस्ट मतलब वो खर्चा जो हमने जैनुवन किया है, हमने लीगली किया है, और उस खर्चे पर प्रॉफिट एड़ करके हम कस्टनमर से से लिंग प्राइज लेंगे, पैनल रस्त लगया टेक्स के ऊपर allowed नहीं होता है वैसे ही, यहाँ पर भी पैनल्टी अगर हमने पे करने पड़ी तो हम उसे cost में add नहीं करेंगे आगे बढ़ते अगर कोई insurance पे किया है, कोई commission पे किया है, कोई brokerage पे किया है या freight पे किया है definitely वो purchase cost का part बनेगा वह परचेस कोस्ट का पाट बनेगा पीर कोस्ट और कंटीनर कंटीनर मतलब जिस बक्से के अंदर समान रख कर आ रहा है देखो अगर वो बक्से रिटरनेवल है देखो अगर वो बक्से रिटरनेवल है जैसे मालो कि मैंने इस पैन के एक लाख प्लास्टिक कवर एक यह थे लाख रिफील और एक लाख मनगा एग कर वह किसी बनुच्छार केके जुन रखेक्टाक्ड हूह सीधियाow on जैसे मान लू है है जैसे मान लू है है मैं थी जह सчто मांगे कि आटिम क्यों से बहा है मैंने बोला कि यार तूडियां मंगवाली मैंने जैपूर से अब दिलीम बैठे बैठे सब्सक्रों तो दुगंदार ने बोला साब तूडियां भेजूंगा तूट सकते हैं रास्ते में तो मैंने इसे बॉक्स में प्रैक कर देता हूं बॉक्स वड़ा मजबूत है बट इस यहाँ पर बॉक्स क्या है रिटर नीवन टेखिनिकल सब्सक्रों क्या बोलते हैं कंटेइनर क्या बोलते हैं कंटेड़ तो अगर पनटेडर वापिस किया जा सकता है तो कंटेणर की कॉस्ट को हम एड नहीं करेंगे पर चेस कौस्ट में अ है किगोई चूडियों की जो को बखसे को वापिस नहीं कर सकता मैं बोला साथ देखो स्टूडियां देखो मैं जैपूर से दिल्ली भेश तो रहा हूं बड़ यह जो बॉक्स मैंने बनाए ने सिर्फ आपी के लिए बनाए मैं मेरे किसी काम कर नहीं है आपी किलोते कस्टमर हो जो जैपूर से दिल्ली पे करें उस कंटेनर के उस बॉक्स के वह मेरी पर्चेस कॉस्ट में एड हो जाएंगे वह मेरी पर्चेस कॉस्ट में एड हो जाएंगे चलिए आगे बढ़ता हूं अगला है नॉर्मल लॉस नॉर्मल लॉस, अबनॉर्मल लॉस, ध्यान दो जरा, आपने 100 युनिट्स ली, प्रोडक्शन कर रहे हैं, जैसे माल लो कि मैंने 100 पैन बनाने के लिए माटेरियल मंगाया, और मुझे पता है, और अनने अबरेज में, दो पैन तो खराब होंगे, यह मुझे पता है, दो पैन क्या है मेरा, नॉर्मल लॉस, लेकिन माल लो खराब होंगे, पांच पैन, तीन क्या है मेरा, तीन है मेरा, अबनॉर्मल लॉस, लेकर दो क्या है मेरा, नॉर्मल लॉस, और तीन क्या है मेरा, अबनॉर्मल लॉस, बास समझ गया, नॉर्मल लॉस मतलब एक्सपेक्टेड को लोस होगा ही नहीं हो लाइज होना के पूरे चांची अ कर लॉड़ा ही यह निकारा मैं ति अधिक जाता है वही जाता है जैसे मालनों आप सब्सक्राइब करने के लिए बैठेव तो मैं मानता हूं एक गंटा खराब होगा ही एक गंटा क्या आपके लिए नॉर्मल लॉस बट आपने पढ़ाई करी 8 गंटे तो अगला एक गंटा क्या हो गया अब नॉर्मल लॉस अच्छर नॉर्मल लॉस को आपको अवाइड निहीं कर सकते अगर दिन में 8 गंटे इम्प्लॉई को काम करने के लिए रखा है एक-दो बार तो bathroom जाए गई ना हो टांए तो बेस्ट होई रहा है और उसे हम ऑवाइड निकर सकते हैं इसे कहते हैं Normal Loss कि अब तो नर्मल लॉस के लिए हम कभी भी किसी को पैनलाइज नहीं करते हैं किसी की पिटाई नहीं करते हैं Normal Loss के लिए लेकिन abnormal loss होने पर हम पिटाई कर देंगे सिर्फ दो पहन बेकार होने चाहिए थे पांच पहन हो गए बेकार मेला तीन पहन एक्ष्टा बेकार हुए तीन ही बज़े से अच्छा जब भी abnormal loss हो गल्ति किसकी होगी बताओ जरा employee की कि अच्छा जरी नॉमल लॉस में गलति किसकी होगी किसी की भी नहीं भाई उसे हम अवाइड कर ही नहीं सकते वह होना ही है तो ध्यान देना जब भी हम निकालेंगे cost per unit क्या formula को सब्सक्राइब का निकालने का cost per unit को निकालने का फर्मुला है total cost यह तो टोटल परचेस cost divided by total units कौनसी नॉर्मल मतलब अगर मानलो मैंने 1000 लीटर पेट्रोल जैपूर से दिल्ली बंगाया है मैंने का यार दिल्ली के रेट में और जैपूर के रेट मानलो बहुत फ़राग है पेट्रोल के अंदर तो मुझे लगा यार 1000 लीटर में जैपूर से बंगा लेता हूं मे इगर वो 1000 लीटर वहां से लेगे चलेगा न तो 300 सो किलो मेटर आते आते 3-4 लीटर पांच लीटर तो ओड़ी जाएगा हवा से ने कर दो मेरे पास कतना आएगा 995 लीटर पो जब मैं नेकाल हूं ूढि को कॉस्ट पर लीटर मुझे कितना पढ़ा जम मैं निकाल उंगा म आपने जो five units का जो loss हुआ है ना उसकी cost को good units ने absorb कर लिया इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूं absorb करने का मतलब क्या है देखो क्या मतलब है absorb करने का यहाँ पर यहाँ जाओ example देना मैं आपको मान लो total cost मैंने मंग आया 1000 लिटर petrol मान लो एक राख रुप्य का आया मान लो यहाँ आपको कम कर लेता रुप्य जाओ तक ही calculation में असानी रही है मान लो 1000 लिटर petrol मेरा आया 1000 रुपीस का मान लो मानने में के जाना किता लिटर total quantity कितनी 1000 लिटर अगर 1000 लिटर चलता और 1000 लिटर आता तो मैं क्या बोलता कॉस्ट पर लिटर कितना मैं बोलता कॉस्ट पर लिटर कितना बोलता मैं 1000 डिवाइड बाई 1000 लिटर यानि यह मैं बोलता एक रुप्या पर लिटर यह बोलता ना मैं लेकिन हुआ क्या खर्च किये मेरे 1000 और मेरे पेट्रोल पम तक आते उसमें से 5 लीटर पेट्रोल हवा में उड़ गया यहीं बचा कितना? 995 तो कस्तेमर की गाड़ी में कितना डाल कौंगो पेट्रोल में? 995 कितना आया मेरे कौस्ट पर लीटर? कितना पड़ा 1000 डिवैड़ में 995 लीटर कितना आया यह 1.0050 यह आया पर लिटर देख रहे हैं आप normal loss जो मेरा हुआ है normal loss जो मेरा हुआ है उसकी cost को good units ने absorb कर लिया मतलब cost बढ़ गई यह मतलब था उसका अब इसे फायदा क्या होगा जब मैं निकालूँगा cost per liter फिर इसमें क्या आड़ करूँगा expected profit per liter यहाप आड़ करूँगा फिर मेरा क्या आ जाएगा price per liter यह मैंने आड सब्सक्राइब निकालते हैं cost per liter फिर मतलब है absorb करने का यहां पर देखो जो normal loss है उसकी cost को absorb कर लिया है good units ने cost बढ़ गई न एबसॉर्ब करना मतलब cost का बढ़ जाना cost का बढ़ जाना चलो जी question number one करते है question number one question number one an invoice in respect of a consignment of chemical A and B provides the following information chemical A खरीदा 10,000 kg chemical B खरीदा 8,000 kg price कितना 10 पर केजी 13 पर केजी यह पर्सिस प्राइज हो गया तो एक लाग रुपया लगी chemical A के एक लाग चार्ज़ा लगी chemical B के लिखा है basic custom duty 10% bracket में क्या लिखा है credit is not available क्या मतलब जो टेक्स मैंने पे किया है जो custom duty मैंने पे की है इसका मुझे future में कहीं पर भी benefit नहीं मिलने वाला इसका मुझे future में कहीं पर deduction नहीं मिलने वाला इसका मतलब क्या है यह मेरी cost का part बनेगी फिल लिखाए railway freight कितना 3840 यह मैंने दोनों के लिए पे किया ठीक है आगे बोलता है a shortage of 500 kg in chemical air and 320 kg in chemical B is noticed due to normal underline करूबर नॉर्मल ब्रेकेज भाई chemical आ रहा है रास्ते में chemical हवा में पूर जाता है आपको पता होगा तो भाई 500 kg कम रहा chemical air और 320 kg कम रहा chemical भी तो दोनों के दोनों क्या है नॉर्मल लॉस ओके यू आर रेक्वाइट विट्रमाइन रेट पर केजी ऑफ इच केमिकल यानि मुझे क्या निकालना है cost per unit assuming a provision of 2% for further deterioration provision मतलब कुछ loss तो अलड़ी हो चुका है जो कि नॉर्मल था अब यह कह रहा है कि 2% का और provision बना दो प्रोविजन मतलब क्या expected loss expected loss मतलब क्या normal loss ओ normal loss तो मुझे cost per kg निकालना पड़ेगा total cost divided by total normal units मैं लेको इसको मुझे cost per kg निकालने के निकालना पड़ेगा total cost divided by total normal units इन kg कहलो यह निकालना दो इफ्रमिशन तो निकालता हूं फिर यह रहा chemical A यह रहा chemical B proper format के अंतरा अंसर नहीं बना रहा हूं समझा दूंगा पूरा का पूरा पूरा प्रॉपर format में answer बना के आपको लिटी दिया हुआ है ताकि प्रॉपर टाइम बचे सबसे पहला क्या है मेरा purchase price कितना है जी एक लाग दिया मैंने टेक्स का पाड़ बनेगी तो एक लाग का 10 परसेंट 10 जार और एक लाग शाजर देन परसेंट 10 जार चाहर सार फिर इसके बाद एड़ रेलवे फ्रेट अब ध्यान देने जरह नथे रेलवे फ्रेट मुझे Giveण है त्यना जार आट सो चालिस और यह पर यह 비द नई यह के लिए कितना बी के लिए कितना तू किसुआन टे इसको मुझे बाठना पड़ेगा किस रिशो में quantity के रिश्यो में क्यों बाई quantity के रिश्यो में क्यों क्यों कि रेलवे के अंदर नॉर्मली जो किराया लगता है वो quantity के बेस्पे लगता है कि कितना कितना केजी माल आप पर जा रहा है तो एका है कितनी आएगी है एक लाग बारा हजार एक सो एंधिस और यह होगा कि 116107 तो लो जी दो इंफॉर्मेशन पैद इंफॉर्मेशन तो आगी मेरी पास तोटल काउस्ट अम मुझे क्या निकलना है टोटल नॉर्माल यूनिट्स तो ध्यान देना चाराब टोटल नॉर्माल यूनिट्स निकालना है मेरे को मैं यहीं पे निकाल लेता हूं इसी वाले को आदम के अंदर इसी वाले के अंदर देखो सबसे बहले क्वांटिटी मैंने कितनी परचेस की थी तो एक खरता था मैंने 10,000 kg और बी खरता था मैंने 8,000 kg मेरा नॉर्मल लॉस कितना हो चुका है तो इसमें लॉस हो गया मेरा 500 kg का और इसमें लॉस हो गया मेरा 320 kg का तो बचा कितना मेरे पास है और 7,6,8,0 का 2% यह आगया मेरा 105.60 तो यह आगे मेरे नॉर्मल यूनिट्स तो पिस चांवे सो माइनस एक सो नब है यह आगया मेरा 9,310 kg मेंने 7526.40 kg तो लोजी यह है टोटल कास्ट और यह है मेरे टोटल नॉर्मल यूनिट्स तो कास्ट पर kg आप निकाल लेंगे A बटा भी कारिशन दो आप करी लेंगे A बटा भी यह कितना है मेरा 1,1,2,1,3,3,9,3,5,0 7526.40 यह आगया मेरा 15.42 यहांस तो तो लोजी में कोशन नॉम्बर वन आपका यहां पर हो गया जी complete ठीक है जी तो टाइम हो चला क्लास का तो आज जी क्लास को साइन आफ करते हैं थैंक यू